नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UP PCS Prelims 2024 के क्रैश कोर्स में। आज हमारा उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान का सेगमेंट है और इस सेगमेंट का आज ये तीसरा वीडियो है जिसमें हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश की नदियों के बारे में, या यूँ कह लीजिए उत्तर प्रदेश में जितनी भी नदियाँ बहती उनका पूरा अपवाह तंत्र, कृषि एवं सिंचाई। तो थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है, समझने वाला टॉपिक है और इसको हम बहुत ही थॉरोली धीरे धीरे जो है चीज़ों को लेके आगे बढ़ेंगे। आपको बस जो है जो मुख्य पॉइंट जहाँ जहाँ भी मैं इंगित करूँ उसको फोकस करते हुए रहना है कि कहाँ से प्रश्न आपके एग्ज़ाम के लिए आ सकते हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इससे बहुत सारे प्रश्न पहले भी पूछे जा चुके हैं इस चैप्टर से, खासकर नदियों और कृषि से और सिंचाई तीनों ही से जो है प्रश्न आते रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश की नदियाँ की। तो उत्तर प्रदेश जो है, अगर हम इसकी नदियों को देखें तो हम इसको मुख्य रूप से तीन भागों में बांट सकते हैं। तीन भाग कौन से होंगे, मतलब उसकी उत्पत्ति के स्रोत के आधार पर हम उत्तर प्रदेश में प्रवाहित होने वाली नदियों को तीन मुख्य भागों में बांट सकते हैं। पहला हमारा हो जाएगा हिमालय से निकलने वाली नदियाँ। तो हिमालय से, क्योंकि ज़्यादातर जो है नदियाँ और जो मेजर रिवर्स हैं उत्तर प्रदेश की वो सभी हिमालय से ही आती हैं, जैसे गंगा, यमुना, शारदा जिसको हम काली नदी भी कहते हैं, गंडक, रामगंगा, सरयू, घाघरा, राप्ती, रोहिणी और हिंडन नदी। ये सभी जो है कहाँ से आती हैं? ये सभी हिमालयी क्षेत्रों से आती हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पे अगर हम देखेंगे, कुछ नदियाँ प्रायद्वीपीय पठार से निकलती हैं, यानी उत्तर प्रदेश के नीचे जो है मुख्य रूप से जो पठार का इलाका जो है कहाँ पड़ता है आपके मध्य प्रदेश में पड़ता है। वहाँ से जो है निकलने वाली नदियाँ, विशेषकर जो है उसमें अमरकंटक की पहाड़ियाँ और सभी कुछ शामिल है, तो इसको हम प्रायद्वीपीय पठार से निकलने वाली नदियाँ भी कह सकते हैं। इसमें सबसे बड़ी नदी जो है वो चम चंबल है, फिर बेतवा, सिंध, टोंस, केन, छोटी छोटी नदियाँ हैं, सोन नदी, ये सभी नदियाँ जो है उत्तर प्रदेश में प्रवाहित होती हैं। आप तीसरी तरह की नदी ऐसी होंगी जो जिनका जो है दायरा बहुत छोटा है और वो मैदानी क्षेत्रों से ही निकलती हैं और मैदानी क्षेत्र में किसी झील या दलदल से उनकी उत्पत्ति होती है और वो जो है किसी बड़ी नदी में जाकर विलीन हो जाती हैं। तो ऐसी नदियों में उत्तर प्रदेश में सबसे प्रमुख नदी का नाम आता है गोमती नदी का। गोमती नदी, फिर उसके बाद वरुणा, सई, पांडो, ईशन और इनकी भी कई छोटी छोटी सहायक नदियां हैं, जैसे कुकरैल नदी का नाम आपने सुना होगा, वो गोमती नदी की सहायक नदी है। तो इस तरह से हम मेजर जो है अगर देखेंगे तो तीन भागों में हम बांट के इसको पढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले जो उत्तर प्रदेश की जीवन रेखा है, जिसके नाम से उत्तर प्रदेश जाना जाता है, वो कौन सी नदी है? वो नदी है गंगा नदी। गंगा नदी के बारे में आपने ज्योग्राफी में भी काफ़ी कुछ पढ़ा है और हम यहाँ पर भी उसी को एक तरह से रिपीट करेंगे, लेकिन हमारा फोकस जो है उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश दो राज्यों में इसके बहने पर ज़्यादा होगा, क्योंकि उत्तराखंड से उसकी उत्पत्ति होती है। तो गंगा नदी जो है उत्तराखंड के कहाँ से निकलती है? उत्तरकाशी ज़िले से निकलती है और वहाँ पर एक स्थान है गोमुख। गोमुख के निकट जो है गंगोत्री हिमनद या गंगोत्री ग्लेशियर है, उससे इस नदी की उत्पत्ति होती है। और ये जो चित्र मैं आपको दिखा रहा हूँ ये गोमुख का ही है। गोमुख से जो है इस तरह से एक गुफा जैसा है, वहीं से जो है गंगा नदी की उत्पत्ति होती है। और यहाँ पर जो है जब ये उत्पत्ति हो रही होती है तो गंगा नदी भागीरथी के नाम से जानी जाती है। यहाँ पर इसका एकदम से नाम जो है गंगा नदी नहीं पड़ जाता है। आगे चल के जो है जब ये अलकनंदा के साथ मिलती है देवप्रयाग में, तब जो है ये गंगा नदी कहलाती है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। लेकिन चूँकि मूल गंगा नदी की धारा जो है हम लोग इसी को मानते हैं और इसी से थोड़ा नीचे उतरने पर गंगोत्री धाम जो है बना हुआ है उत्तराखंड में। जो उत्तराखंड के चार धामों की यात्रा होती है उसमें लोग गंगोत्री धाम भी जाते हैं, वहाँ पर गंगोत्री जी का मंदिर भी बना हुआ है। और आप इसके बारे में जानते हैं कि ये उत्तर प्रदेश में प्रवाहित होने वाली सबसे बड़ी नदी है। इसकी जो लंबाई है वो 2525 किलोमीटर है इन टोटलिटी, ओरिजिन से लेके और इसके जो है मुहाने तक, यानी जब बंगाल की खाड़ी में गिरती है वहाँ तक जो है 2525 किलोमीटर इसकी लंबाई है। अब इस लंबाई को अगर हम ब्रेकअप देखें जो है तो इसका विस्तार हम देख सकते हैं कि इसका विस्तार कहाँ कहाँ पर है। तो सबसे जो है देखेंगे उत्तराखंड में ये 110 किलोमीटर जो है की लंबाई में बहती है। उसके बाद उत्तरा उत्तर प्रदेश में इसकी लेंथ बहुत ज़्यादा है, यानी 1450 किलोमीटर उत्तर प्रदेश में है। इसके बाद आप देखेंगे बिहार में 405 किलोमीटर की लेंथ है इसकी। झारखंड में सबसे कम है जो कि 40 किलोमीटर है, बस समझ लीजिए कि झारखंड में ये जो है टच होती है। पश्चिम बंगाल में 520 किलोमीटर है इस तरह से, और पश्चिम बंगाल में ही से ही बहती हुई ये जाकर जो है बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाती है। तो 520 किलोमीटर यहाँ प्रवाहित होती है। इस तरह से अगर देखेंगे तो 2525 इसकी जो है कुल लंबाई है। और भारत में अगर इसके हम जल ग्रहण क्षेत्र की बात करेंगे तो 8.6 लाख स्क्वायर किलोमीटर इसका जल ग्रहण क्षेत्र है। गंगा नदी को जो है ये मैंने हाथ से जो है एक डायग्राम बनाया है। अगर हम इसको गंगा नदी तंत्र को उत्पत्ति से समझाने का प्रयास करें उत्तर प्रदेश के पहले तक, तो किस तरह से हम इसको देख सकते हैं। तो गंगा नदी में जो केदारनाथ चोटी है उसके उत्तर में गंगोत्री हिमानी, जिसको गंगोत्री ग्लेशियर के नाम से भी हम लोग जानते हैं, हिमानी को इंग्लिश में ग्लेशियर कहते हैं, जो उत्तरकाशी जिले में पड़ती है, वहाँ पर जो स्थान है एक पवित्र स्थान गोमुख, गोमुख जो है वो एक तरह से पूरा ग्लेशियर ही है। वहाँ से जो है ग्लेशियर पिघल पिघल कर जो है इसकी उत्पत्ति होती है। तो यहाँ पर जो है ये नदी भागीरथी कहलाती है। उसके बाद ये जो है आगे बढ़ती है और इसमें एक नदी मिलती है भीलांगना, और इस जगह का नाम उत्तराखंड में गणेश प्रयाग है। और यहाँ पर टिहरी बांध भी बंधा हुआ है। टिहरी बांध के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, जो पहले टिहरी गढ़वाल हुआ करता था। फिर उसके बाद जो है ये यहाँ तक आ जाती है देवप्रयाग तक बहते हुए। अब गंगा नदी की जो है जो दूसरी धाराएं हैं उनको हम देखेंगे तो उत्तराखंड में ही संतोपथ हिमानी है या संतोपथ ग्लेशियर आप इंग्लिश में कह सकते हैं। यहाँ से गंगा की दो धाराएं निकलती हैं, एक को हम धौली गंगा के नाम से जानते हैं, एक को हम विष्णु गंगा के नाम से जानते हैं। तो धौली गंगा और विष्णु गंगा, इन दोनों का जो पहला संगम होता है वो विष्णु प्रयाग नामक जगह पर होता है। प्रयाग का जो है मतलब ही संगम होता है, जहाँ जहाँ, क्योंकि आपको कई सारे प्रयाग पढ़ने हैं जहाँ पर संगम हो रहा है। तो धौली गंगा और विष्णु गंगा मिलकर जो है विष्णु प्रयाग में संगम करते हैं। उसके बाद जो है जो धारा आगे बढ़ती है उसको हम अलकनंदा के नाम से जानते हैं। अलकनंदा आगे बढ़ती है, फिर अगला इसका पड़ाव आता है नंद प्रयाग। यहाँ पर भी एक संगम होता है, किस नदी के साथ में? नंदाकिनी नदी के साथ में इसका संगम होता है नंद प्रयाग में। फिर अलकनंदा की धारा आगे बढ़ती है, अब आता है कर्णप्रयाग। कर्णप्रयाग में पिंडर नदी या पिंडार नदी दोनों ही लिखा जाता है। तो कर्णप्रयाग में पिंडार नदी से इसका संगम होता है और फिर उसके बाद अलकनंदा, अभी तक नाम अलकनंदा ही है इसका। अलकनंदा फिर आगे बढ़ती है, रुद्रप्रयाग नाम की जगह आती है, यहाँ पर मंदाकिनी नदी इसमें आकर मिल जाती है। तो मंदाकिनी मिल जाती है कहाँ पर? रुद्रप्रयाग में। इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं सिमुलन में कि रुद्रप्रयाग में किसका संगम हो रहा है, कर्णप्रयाग में, देवप्रयाग में, तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। इसके बाद जो है देवप्रयाग में क्या होता है, इधर से जो गोमुख से धारा भागीरथी आ रही थी वो देवप्रयाग में अलकनंदा से मिलकर और यहीं पर जो है इसका जो है नाम गंगा नदी पड़ता है। गंगा जो है अगर इसको पुकारा जाएगा तो गंगा नदी यहीं से इसको पुकारते हैं। तो गंगा नदी फिर आगे बढ़ती है, इस ऋषिकेश, ऋषिकेश के बाद हरिद्वार, हरिद्वार के बाद जो है बिजनौर, बिजनौर से गंगा नदी का प्रवेश कहाँ पर होता है? उत्तर प्रदेश में होता है। यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात है, यमुनोत्री भी जो है उत्तर उत्तराखंड के चार धामों में आता है। तो यमुनोत्री की उत्पत्ति बंदरपुच्छ नामक जगह से होती है। ये भी एक ग्लेशियर ही है, क्योंकि ये सब हिमालयी नदियां हैं और हिमालयी नदियां जितनी भी होती हैं वो ग्लेशियर से ही उनकी ओरिजिन होती है। तो यमुना नदी का ओरिजिन हुआ और ये जो है उत्तर प्रदेश में इसका प्रवेश अगर आपसे पूछ लिया जाए कि यमुना नदी कहाँ से प्रवेश करती है, तो उत्तर प्रदेश के सहारनपुर से जो है यमुना नदी का प्रवेश होता है। और दोनों नदियाँ पैरेलल बहती बहती हुई आगे चलती हैं और इनके जो है इनका संगम आगे चल के प्रयागराज में हो जाता है और इनके बीच का जो पूरा मैदान होता है गंगा यमुना के, उसी को गंगा यमुना दोआब के नाम से हम लोग जानते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब हमने जो गंगा के अभी विभिन्न संगम देखे उनको एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो सबसे पहले नंद प्रयाग अपने दिमाग में लाइए। नंद प्रयाग में क्या हुआ था? नंद जुड़ा हुआ है तो नंदाकिनी का संगम हुआ। किसके साथ हुआ? अलकनंदा के साथ में हुआ। तो ये जो है बन गई नंदाकिनी के साथ जो है अलकनंदा कहाँ पर मिली? नंद प्रयाग में। इसके बाद रुद्रप्रयाग में क्या हुआ था? रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी और अलकनंदा का संगम हुआ था। किसका किसका हुआ था? मंदाकिनी और अलकनंदा का संगम रुद्रप्रयाग में हुआ था। फिर इसके आगे हम लोगों ने देखा था, अभी जो पीछे डायग्राम में कर्णप्रयाग पड़ा था, कर्णप्रयाग में पिंडार नदी और अलकनंदा का संगम हुआ था। तो एक चीज़ सभी में ध्यान रखिएगा, इसमें अलकनंदा सभी में कॉमन है, ठीक है, इससे आपको आसानी हो जाएगी। आप अगर इसको दूसरी तरह से याद करना चाहें, नंद प्रयाग में नंदाकिनी, रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी, कर्णप्रयाग में पिंडार, ठीक है। और अगला फाइनली जो है हम आ गए देवप्रयाग में। देवप्रयाग में इसमें मिल जाती है भागीरथी। तो अलकनंदा सभी में कॉमन है। आप ये मान के अगर आपको उसको याद करना हो क्योंकि सुमेलन में पूछा जा चुका है, तो अलकनंदा सभी में कॉमन है और इसमें कौन सी नदी मिल रही है उस स्थान को उसके साथ में आप याद कर सकते हैं। तो ये जो है आपको याद हो जाएगा। इसके बाद जो है गंगा नदी के अन्य नदियों के कई सारे मिलन स्थल हैं, खासकर जो है उत, उत, उत्तराखंड में भी हैं, उत्तर प्रदेश में भी हैं। तो गंगा नदी का ही हम तंत्र पढ़ रहे हैं, इसको हम देख लेते हैं। अभी उत्तर गंगा नदी के बारे में भी आगे हम मैप पर भी देखते हैं कैसे कैसे कहाँ पर होगी। तो छोटी-छोटी और नदियाँ हैं जिनका नाम हो सकता है आपने ना भी सुना हो और ये लोकली वहाँ पर जो है होती हैं। तो थोड़ा सा बस केवल एक आइडिया लेने के लिए, ज़रूरी नहीं है कि यहाँ से क्वेश्चन बने ही। भागीरथी में रुद्र गंगा जब मिलती है, कहाँ पर मिलती है? गंगोत्री के निकट उत्तराखंड में। भागीरथी में जाड़ गंगा एक मिलती है, ये भैरव घाटी उत्तराखंड में मिलती है। आप जरूरी नहीं है कि आप इस स्थान को याद रखें, उत्तराखंड भी याद रखें तो पर्याप्त है आपको। भागीरथी में ही असी गंगा मिलती है, डोडी ताल नामक जगह है। भागीरथी में सिया गंगा मिलती, छोटी छोटी धाराएं हैं, बहुत छोटी छोटी हिमालय की धाराएं हैं, से निकलती धाराएं हैं और वो मिलती चली जाती है। इसीलिए गंगा नदी का जो जल प्रवाह क्षेत्र है और जो इसकी लेंथ है वो बहुत ज़्यादा है।
फिर भागीरथी में ही भीलंगना मिलती है, ये गणेश प्रयाग में मिलती है, जो हमने आपको दिखाया भी था, जहाँ पर टिहरी डैम है। उसके बाद भागीरथी जिसको सास नाम से वहाँ पर जानते हैं, और उसमें उसकी बहू मिल जाती है अलकनंदा। ये मतलब वहाँ पर लोकल प्रचलित मान्यता है, इसके पीछे कई सारी पौराणिक कथाएं भी हैं। तो इनको सास बहू का संगम कहते हैं। कहाँ पर? देवप्रयाग में। और देवप्रयाग से ही जो है फिर फाइनली ये सास बहू का जो संगम होता है ये गंगा नदी में जो है गंगा नदी के नाम की उत्पत्ति हो जाती है। फिर गंगा में रामगंगा मिलेगी कहाँ पर? अब हम आ गए उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर मिलेगी ये तो आपको पता होगा, कन्नौज में मिलेगी आकर उत्तर प्रदेश में। उसके बाद गंगा यमुना का संगम, ये तो विश्व प्रसिद्ध है, प्रयाग में होगा। गंगा और टोंस का संगम जो है ये भी प्रयागराज जिले में होता है, सिरसा के पास में। इसके बाद गंगा में गोमती नदी कहाँ मिलती है? कैथी नामक जगह पड़ती है गाजीपुर में, गाजीपुर में इसका मिलन होता है। और गंगा में तमसा नदी कहाँ पर पड़ती है, मिलती है? बलिया के निकट मिलती है उत्तर प्रदेश में। तो ये गंगा की कुछ ऐसी धाराएं हैं, हो सकता है आपने इसके बारे में नहीं सुना हो तो आपको जानकारी होनी चाहिए। अब जो ये सारी नदियां पढ़ी, कभी-कभी प्रश्न इसमें से ऐसे पूछ लेते हैं कि दाएं से कौन सी नदी मिल रही है, बाएं से कौन सी नदी मिल रही है। तो चलिए इस समस्या का भी समाधान कर लेते हैं। तो गंगा में जो मोस्टली नदियां हैं वो बाएं तरफ से मिलती हैं। बाएं तरफ को भी पहले समझ लीजिए कि हमारा बाएं कहने का मतलब क्या है। मान लीजिए हम जो है ये इसको उत्तर प्रदेश मान रहे हैं, एक सपोज कर लीजिए तो, और गंगा नदी जो है ये बही चली जा रही है यहाँ से ये ऐसे, तो इस तरफ से जो नदियाँ इसमें मिल रही हैं उसको हम बाएं से कहेंगे और इधर से जो मिलेंगी उनको हम दाएं से कहेंगे। तो थोड़ा सा ये ध्यान रखिएगा, दिशा भ्रम आपको नहीं होना चाहिए बाएं दाएं को लेकर। अब हम आगे बढ़ सकते हैं। तो गंगा में पहले हम बात कर लेते हैं बाएं से मिलने को, कि मोस्टली जो नदियां हैं वो बाएं से मिल रही हैं, और या यूँ कह लीजिए कि गंगा की जो मुख्य सहायक नदियां हैं वो सब बाएं से मिल रही हैं और यमुना और यमुना की जो सहायक नदियां हैं वो दाएं से मिलती हैं। तो सबसे पहले अगर हम देखेंगे तो रामगंगा आ जाएगी, गोमती आ जाएगी, घाघरा नदी आ जाएगी, गंडक आ जाएगी, बूढ़ी गंगा, कोसी नदी, महानदी सॉरी महानंदा और ब्रह्मपुत्र। ये भले ही सारे उत्तर प्रदेश में नहीं हैं, लेकिन चूंकि हम ऐसा इसको बिल्कुल लिमिटेड नहीं कर सकते गंगा नदी को कि हम यूपी का जीके पढ़ रहे हैं तो यूपी से ही रिलेटेड नदियाँ देखेंगे। इसके बाद जो है गंगा में दाएं ओर से मिलने वाली नदियों की हम बात कर लेते हैं। तो दाएं में सबसे प्रमुख नदी तो आपकी यमुना नदी है, और यमुना में फिर जो है और नदियाँ यमुना से मिलती हैं, टोंस नदी, सोन नदी, ये ये सॉरी ये जो है सीधे गंगा में मिलती हैं। तो यमुना, टोंस और सोन ये जो है दाएं से मिलने वाली हो गई।
अब कभी-कभी पूछ लेते हैं गंगा नदी की सहायक नदियों का पश्चिम से पूर्व की ओर क्रम, मतलब पश्चिम क्या हो गया, पश्चिमी उत्तर प्रदेश से पश्चिम और पूर्व। अब ये सारी नदियों को अगर हम पश्चिम से पूर्व लगाना हो तो सबसे पश्चिम में कौन सी नदी आप देखते हैं, तो ध्यान दीजिएगा, अगर हम इसको गंगा कह रहे हैं तो यमुना जो है सहारनपुर से इंटर करती है, ऐसे चलते हुए ऐसे चलते हुए ऐसे चलते हुए यहाँ पर कहीं जाके एक प्रयागराज में इसका संगम हो जाता है। तो सबसे पश्चिमी नदी अगर हम कहेंगे उत्तर प्रदेश में तो कौन सी होगी जो गंगा की सहायक होगी, वो यमुना नदी होगी। चलिए ये क्रम आपको हम दिखा देते हैं। उसके बाद टोन्स आएगी, फिर गोमती आएगी। अभी जब हम आगे पढ़ेंगे तो उसको आप वेरीफाई करते हुए चलिएगा। यहाँ पर केवल एक सामान्य जानकारी के लिए, फिर घाघरा, फिर सोन नदी, फिर गंडक नदी, बूढ़ी गंगा, कोसी नदी, महानंदा, हुगली और ब्रह्मपुत्र। ये बाएं से दाएं हैं, यानी सबसे दाएं जाकर कौन सी नदी मिलती है, ब्रह्मपुत्र मिलती है। ये सब जो है वो तो असम और वहाँ पहुँच गए आप, जो है हुगली यानी पश्चिम बंगाल, महानंदा, ये सभी जो है बंगाल, बिहार, झारखंड इधर की नदियाँ हैं। तो ये पश्चिम से पूर्व का क्रम हो गया। अब इसको थोड़ा सा हम डायग्राम से समझ लें तो आपको जो है ज़्यादा समझ में आएगा। सबसे पहले अगर हम देखिए यहाँ पर मोटी मोटी बात करें, सबसे पहले हम गंगा नदी को लेके चलते हैं। इसका कलर हम चेंज कर लेते हैं। गंगा नदी, गंगा नदी का प्रवेश कहाँ से हो रहा है? उत्तर प्रदेश में बिजनौर से हो रहा है। ये बिजनौर से चलते हुए सबसे पहला इसका जो है संगम जो हुआ वो कन्नौज में हुआ। किस नदी से हुआ? रामगंगा नदी से हुआ। अब रामगंगा नदी कहाँ से निकलती है? पौड़ी जिला आप जानते ही हैं, पौड़ी जिला उत्तराखंड का, वहाँ के दूधातोली पर्वत के जलागम क्षेत्र से इसकी उत्पत्ति होती है और ये उत्तराखंड से होते हुए सीधे आके कन्नौज में इसका संगम जो है गंगा नदी से हो जाता है। फिर अगला इसके साथ जो है जो नदी मिलती है वो यमुना मिलती है। कहाँ पर? ये प्रयागराज है, जिसको हम तीर्थों का तीर्थ कहते हैं या संगम कहते हैं सबसे बड़ा। अब चलिए पहले गंगा नदी पे ही जो है चर्चा कर लेते हैं। अब गंगा की जो है उसके बाद पश्चिम से ही चलते हैं पूरब की ओर। दूसरी जो है जो बड़ी नदी मिल रही है वो कौन सी है? गोमती नदी। गोमती नदी की उत्पत्ति कहाँ से होती है? गोमती नदी की उत्पत्ति पीलीभीत में एक झील है जिसका नाम है फुलहर ताल, वहाँ से गोमती नगर, गोमती नदी की ओरिजिन होती है और ये जो है आती है सीधे गाजीपुर में जाकर मिल जाती है। कहाँ पर? गाजीपुर में गो-, गंगा नदी से। अब इसमें एक और नदी बीच में आकर मिल जाती है, सई नदी। सई नदी कहाँ से निकलती है? सई नदी लखनऊ के बगल में एक जिला है हरदोई, हरदोई में भुजवान, भिजवान नामक एक झील है, वहाँ से सई नदी निकलती है। छोटी नदी है, कम इसका दायरा है, लेकिन सई नदी हरदोई से बहते हुए जौनपुर में जाकर किसमें मिल जाती है? गोमती नदी में। इस तरह से ये जाकर फाइनली ये धारा मिल जाती है कहाँ पर? गाजीपुर में। अगली नदी लेते हैं शारदा नदी या काली नदी। अब ये जो है इसका नाम काली नदी क्यों पड़ा? क्योंकि पिथौरागढ़ के काला पानी नामक जगह से इसकी उत्पत्ति होती है। इसको शारदा भी कहते हैं, पॉपुलरली इसको काली नदी भी कहते हैं। इसका उत्तर प्रदेश में जो प्रवेश हो रहा है वो कहाँ से हो रहा है? वो पीलीभीत जिले से हो रहा है। अभी हम इन नदियों को इंडिविजुअली भी पढ़ेंगे, इसलिए आप टेंशन मत लें। आपको अगर अभी कुछ कन्फ्यूजन होगी तो हम जब इंडिविजुअल पढ़ेंगे तो आपको और समझ में आ जाएगा। अब ये शारदा नदी आगे बहती है, बहराइच में आके ये घाघरा, घाघरा नदी आपने खूब सुना होगा। घाघरा नदी की उत्पत्ति कहाँ होती है? ये तिब्बत के पठार के मापचा चुंगो ग्लेशियर से घाघरा नदी की उत्पत्ति होती है। तो ये शारदा या काली नदी बहराइच में आकर मिल जाती है। उसके बाद जो है ये देवरिया में आकर राप्ती से मिल जाती है। राप्ती नदी जो लोग गोरखपुर के हैं, इधर देवरिया साइड के हैं, लोग अच्छे से जानते हैं। तो राप्ती नदी की ओरिजिन कहाँ हो रही है? धौलागिरी श्रेणी जो है उसमें एक जगह है रुकुम कोट नेपाल में, वहाँ से इसकी उत्पत्ति होती है और ये जो है आके देवरिया में मिल जाती है। तो शारदा, घाघरा, राप्ती ये तीनों मिलकर जो है आगे चलती है और छपरा में जाकर, छपरा यानी बिहार में जाकर किस में मिल जाती हैं? फाइनली ये मिल जाती हैं गंगा नदी में। फिर एक और नदी का जिक्र कर लेते हैं, गंडक नदी। ये नेपाल में शालिग्रामी नदी के नाम से जानी जाती है। आप लोग जो है, जो घरों में शालिग्राम की पूजा होती है, वो शालिग्राम पत्थर जो है भगवान का जो स्वरूप माना जाता है, वो यहाँ पर इस नदी में नेचुरली पाया जाता है, इसीलिए इसको शालिग्रामी या नारायणी नदी के नाम से जो है कहते हैं। गंडक नदी नेपाल से निकलती है और महाराजगंज के थ्रू उत्तर प्रदेश में इसका इंट्रेंस या प्रवेश होता है और ये आके जाकर जो है हाजीपुर जो बिहार में, उसमें जाके गंगा नदी में मिल जाती है। तो ये तो गंगा नदी और उसकी सहायक नदियाँ इधर से हो गई। अब चलिए इधर से चलते हैं, मतलब नीचे, जिसको हम जो है यमुना नदी से बात करते हैं। यमुना नदी की उत्पत्ति उत्तराखंड से हो रही है, वो हमने देखा था बंदरपुच्छ की चोटी से इसकी उत्पत्ति होती है और हिंडन नदी की शिवालिक श्रेणी से उत्पत्ति होती है। तो ये दोनों सबसे पहले आके नोएडा में, गौतम बुद्ध नगर या नोएडा में आकर ये आपस में हिंडन नदी मिल जाते हैं। और हिंडन नदी के किनारे जो है मेरठ जो है सबसे मशहूर शहर बसा हुआ है। उसके बाद यमुना नदी जो है चलती चलती चली आती है और यमुना नदी समझ लीजिए जो है कि राजस्थान के और यूपी के बॉर्डर पर बहती हुई, उधर दिल्ली से बहती हुई जो है नीचे को आती है और इधर नीचे इंदौर के पास से जो है महू की जानापाव पहाड़ी से निकल रही है चंबल नदी। चंबल नदी यूं निकल के आती है, ये आती है, तो इटावा के पास में इनका आपस में संगम हो जाता है। किसका? यमुना नदी में चंबल का। फिर चम आगे बढ़ती है यमुना नदी, हमीरपुर के पास इसमें बेतवा मिल जाती है। बेतवा यमुना की एक सहायक नदी है और बेतवा की जो ओरिजिन है वो भोपाल से होती है। और बेतवा की भी एक सहायक नदी, इसका नाम धसान है, छोटी नदी है। धसान नदी जो है मध्य प्रदेश के रायसेन ज़िले से निकलती है और ये जालौन में जाकर मिल जाती है बेतवा में। फिर बेतवा आगे बढ़ती है और हमीरपुर में फाइनली यमुना में मिल जाती है। आगे बढ़ते हैं, यमुना नदी आगे बढ़ी। अब आता है अगला स्टॉप, मतलब बीच में बहुत सारे स्टॉप हैं, हम वहाँ पे बात करेंगे जहाँ कोई नदी इससे मिल रही है। बांदा, बांदा में केन नदी जो है इससे मिलती है। केन नदी कहाँ से ओरिजिन हो रही है? मध्य प्रदेश में कैमूर पहाड़ियों से ओरिजिन हो रहा है और ये नीचे से जो है बहती हुई बुंदेलखंड के जो है नीचे से आते हुए बांदा में इसमें मिल जाती है। इसके बाद यमुना नदी आगे बढ़ती है और यम, यमुना में यमुना नदी सीधे जाके प्रयागराज में गंगा नदी से मिल जाती है और वहाँ पर ये गंगा में विलीन हो जाती है। सब कुछ गंगा जो है फिर गंगा नाम से इसको गंगा में, क्योंकि गंगा की सहायक नदी है तो गंगा के नाम से आगे बढ़ती है। अब कुछ नदियाँ जैसा कि हमने बात की थी यम, गंगा नदी में डायरेक्ट मिलती हैं जो उसकी सहायक नदियाँ हैं। तो टोंस नदी की बात कर लेते हैं। इसको टोंस तो अभी का नाम है, अगर इसका जो है पौराणिक या पुराना नाम देखेंगे, ऐतिहासिक नाम, तो तमसा नदी के नाम से इसको हम पुकार सकते हैं। ये मैहर नामक एक पवित्र स्थान है, आपने सुना होगा, वहाँ से मतलब मध्य प्रदेश में पड़ता है। तो मैहर के निकट तमसा कुंड से इसकी उत्पत्ति होती है, इसका नाम जो है तमसा कुंड रखा गया है और ये जाकर प्रयागराज के पास में ही गंगा में मिल जाती है। इसी तरह से एक नदी है बेलन, बेलन नदी की ओरिजिन हो रही है, बेलन छोटी नदी है और ये जो है जाकर मिल जा रही है प्रयागराज में गंगा नदी से। बेलन नदी, आपने बेलन नदी घाटी के बारे में पढ़ा होगा, जो प्रयागराज, मिर्जापुर और सोनभद्र के कुछ इलाकों के, के आधार को मिलाकर बेलन नदी घाटी बोला जाता है। और ये एक पुरातात्विक जो है घाटी है जहाँ से पुरा पाषाण काल से लेके जो है और नव पाषाण काल तक के जो है बहुत सारे अवशेष मिले हैं। उसको हम आगे पढ़ेंगे ही जब हम उस चैप्टर पे आएंगे। फिर सोन नदी की बात कर लेते हैं। सोन नदी मध्य प्रदेश में अमरकंटक की पहाड़ियों से इसका ओरिजिन होता है। अमरकंटक की पहाड़ियों से बहुत सारी नदियां निकलती हैं, तो अमरकंटक की पहाड़ी के जो है सेसा कुंड से ये निकलती है और ये जाकर जो है पटना में, पटना में कहाँ मिलती है? गंगा नदी में मिल जाती है। तो मित्रों, ये जो है गंगा नदी का तंत्र है जिसको हमने समझने का प्रयास किया एक डायग्राम से। अब हम उत्तर प्रदेश में गंगा नदी कैसे प्रवाहित हो रही है इस पर हम चर्चा करते हैं। तो देखिए, गंगा नदी को आप यहाँ पर अगर देखें तो गंगा नदी का जो प्रवेश है वो बिजनौर से होता है, जैसे हमने कहा था। तो ये है आपका बिजनौर। उसके बाद ये गंगा नदी क्या करती है, 28 जिलों से गुजरती है। उत्तर प्रदेश में कभी आपसे पूछ लिया जाए कितने जिलों से गुजरती है, तो 28 जिलों से गुजरती है। निश्चित रूप से आप इसका पूरा नाम जरूर नहीं याद रख सकते हैं, लेकिन आपको जो है कुछ चीज़ें जो है याद रहेंगी। जैसे ये बिजनौर, मुजफ्फरनगर, मेरठ, हापुड़, अमरोहा, संभल, कासगंज, बदायूं, फर्रुखाबाद, कन्नौज, ये सब होते हुए कानपुर, उन्नाव, रायबरेली, फतेहपुर, प्रतापगढ़, कौशाम्बी, प्रयागराज, मिर्जापुर, वाराणसी, चंदौली, गाजीपुर और बलिया से फाइनली जो है ये बाहर निकल जाती है। मतलब बाहर का मतलब है कि हमारा स्टेट वहाँ पर ख़त्म हो जाता है और बलिया के बाद ये सीधे जो है पटना की तरफ यानी बढ़ जाती है। तो ये सारे जो है इसके ज़िले हैं जिसको आपको ज़रूरी नहीं याद रखना, लेकिन अगर थोड़ा सा आप जो है सिंसियरिटी से देखें, अगर आप एक उत्तर प्रदेश का मैप ब्लैंक ले लें और उसी तरह से इसको उस पर ड्रॉ कर लें तो आपको गंगा नदी का पूरा रूट हमेशा समझ में आ जाएगा। कभी-कभी इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, गंगा नदी के किनारे बसे हुए प्रमुख शहर या गंगा नदी कितने ज़िलों से होकर बहती है, तो आपको जो है ये हेल्प करेगा। आपको ये भी ध्यान होगा कि हल्दिया जो पश्चिम बंगाल से में है और प्रयागराज, वहाँ से प्रयागराज तक एक राष्ट्रीय जलमार्ग बनाया गया है जिसको नेशनल वाटर हाईवेज वन कहते हैं। क्या कहते हैं? नेशनल वाटर हाईवे वन कहते हैं। और इसमें तो अब तो क्रूज़ वगैरह भी चलने लगे हैं, यहाँ से जल मार्ग से भी कोई प्रयागराज से सीधे पश्चिम बंगाल हल्दिया तक जा सकता है। बाकी इसमें बहुत सारी व्यावसायिक गतिविधियाँ होती हैं, कंटेनर्स ढोए जाते हैं और व्यावसायिक चीज़ें जो है का लेना देना इसमें जो है चलता रहता है। आगे बढ़ते हैं, अब यमुना नदी को देख लेते हैं, क्योंकि हमने सबके बारे में थोड़ा थोड़ा तो आइडिया ले लिया है। तो जैसा हमने चर्चा की थी, यमुना नदी बंदरपुच्छ पहाड़ी से निकलती है, उसकी पश्चिमी ढाल पर जो है यमुनोत्री नामक एक हिमनद है, वहाँ से इसका ओरिजिन होता है। और मैदान में आने से पहले इसमें जो है टोंस नदी, गिरी गिरी नदी और आसन नदी, तीन नदियाँ आकर मिल जाती हैं। और प्रदेश में अगर इसका हम प्रवेश द्वार देखेंगे तो वो सहारनपुर है, जो कि उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला है सहारनपुर। वहाँ से जो है ये आकर प्रवेश करती है। तो जो बातें लिखी हैं थोड़ा सा यहाँ पर देख लेंगे। इसके बाद सम, जब ये घुसी मतलब इंटर हुई, उसके बाद जो है ये कौन कौन से स्टेट को टच करती है? तो सबसे पहले तो उत्तराखंड से निकली रही है, हिमाचल प्रदेश में भी जो है इसका थोड़ा सा टच हो जाता है क्योंकि सहारनपुर ये हरिया इसके यहाँ पर जो है ऊपर बॉर्डर पे बहती हुई आती है। उसके बाद जो है दिल्ली और उत्तर प्रदेश में जो है ये बहती हुई आगे बढ़ती है। यमुना नदी उत्तर प्रदेश में मुख्य रूप से आप देखेंगे सहारनपुर, शामली, बागपत, दिल्ली, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, फिर अलीगढ़, मथुरा, आगरा, फिरोजाबाद, इटावा, औरैया, जान, हमीरपुर, बांदा, कौशाम्बी, प्रयागराज में जाकर ये फाइनली किस में मिल जाती है? गंगा नदी में मिल जाती है। तो यहाँ पर प्रयागराज में इसका संगम गंगा नदी से हो जाता है। तो ये कुछ बातें मुख्य रूप से थी यमुना नदी के बारे में जो आपको जाननी चाहिए। और रूट मैप जैसा मैंने कहा कि थोड़ा-थोड़ा अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपको आसानी होगी। अब हम रामगंगा की बात करते हैं। इसका अगर कोई पौराणिक नाम या जो है पुराना नाम पूछ ले, या यूँ कह लीजिए कि जो इसका सबसे पुराना पहला नाम क्या रहा होगा, तो रथवाहिनी कहते थे इसको। अब रामगंगा जैसा कि उत्तराखंड से ये निकलती है, यहाँ पर जो है एक श्रेणी है पौड़ी गढ़वाल में दूढ़ा टोली, दूढ़ा टोली से इसकी उत्पत्ति होती है और कार्बेट नेशनल पार्क से गुजरती है। एक बार प्रश्न बहुत पहले पूछा गया था कि कौन सी नदी है जो कार्बेट नेशनल पार्क से होकर गुजरती है, तो आपको बताना होगा कि रामगंगा। फिर राम गंगा नदी कालागढ़ यानी कालागढ़ नामक बिजनौर से मैदानी भाग में प्रवेश करती है। कहाँ से? ये देखिए बिजनौर, जहाँ से गंगा का प्रयोग, गंगा जहाँ से आती है उत्तर प्रदेश में, वहीं से रामगंगा भी आती है, लेकिन इसकी जगह अलग-अलग है, थोड़ा सा दोनों के बीच में अंतर है। फिर ये मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, बदायूं, शाहजहाँपुर, हरदोई में बहते हुए ये आ जाती है कन्नौज में, और कन्नौज में इसका संगम हो जाता है गंगा नदी में। तो अगर आपसे ज़िले पूछे जाएं तो मुरादाबाद, बरेली, बदायूं, शाहजहाँपुर, फर्रुखाबाद, हरदोई आदि ज़िलों से गुजरती है। और इस पर एक बहुत प्रसिद्ध बाढ़ बांध बना हुआ है जिसका नाम है कालागढ़ बांध। तो मुझे लगता है कि आपको ये सब चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब आगे हम बढ़ेंगे। अगली हमारी नदी है और काफ़ी बड़ी नदी है उत्तर प्रदेश के लिहाज से, गोमती नदी। गोमती नदी के बारे में बहुत बार प्रश्न आया है। ओरिजिन तो हमने भी पीछे चर्चा की थी कि पीलीभीत जिला है, उसमें एक फुल्हर झील है और उसका पूरा नाम जो है उसको फुल्हर ताल भी कहते हैं।
पुंग आ, क्या नाम इसका, पंगायली फुलहर ताल। कभी आपसे इस तरह से भी पूछ लिया जाए तो आप जो है इससे भिज्ञ रहिएगा। इसको गोमत ताल भी कहते हैं। हो सकता है गोमत ताल नाम से ही इसका ओरिजिन हुआ हो गोमती नदी का। फिर ये पीलीभीत से निकली, उसके बाद जो है शाहजहाँपुर, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, लखनऊ, बार लखनऊ, सुल्तानपुर, जौनपुर, ये सब ज़िले से होते हुए जो है फिर जौनपुर के बाद गाजीपुर में, गाजीपुर में ये कैथी नामक एक जगह है, यहाँ पर आके गोमती में सॉरी गोमती नदी गंगा नदी में मिल जाती है। गोमती नदी की लंबाई ठीक ठाक है, 940 किलोमीटर ये बहती है और ये कोई पहाड़ी नदी नहीं है, इसको हम मैदानी नदी कहेंगे क्योंकि इसका ओरिजिन जो है मैदान से हो रहा है। गोमती व गंगा का जो संगम है वहाँ पर प्रसिद्ध एक मंदिर है जिसका नाम है मार्कंडेय महादेव मंदिर। ये सब क्वेश्चन जो है आपसे पूछे जाने योग्य हैं, इसीलिए मैं आपको ये सब फैक्ट बता रहा हूँ। कौन सा मंदिर है? मार्कंडेय महादेव मंदिर, जहाँ पर गंगा और गोमती नदी का संगम हो रहा है। कहाँ पर? जौनपुर ज़िले में। और एक छोटी सी नदी है कुकरैल नदी, जो लखनऊ में ही ओरिजिन होती है और 40-45 किलोमीटर बहते हुए जो है आकर गोमती नदी में मिल जाती है। तो आपको बस ये पता होना चाहिए कि ये किसकी सहायक नदी है, इसीलिए जो है इसका हम यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं। अगली नदी है हमारी सई नदी। सई नदी क्या है? गोमती नदी की एक सहायक नदी है। सई नदी का ओरिजिन जैसा कि हमने बात की थी हरदोई के भिजवान नामक झील से होता है। ये हरदोई है, हरदोई की सीमा लखनऊ से लगती है। हरदोई के भिजवान नामक झील से इसकी ओरिजिन होती है और राजघाट नामक स्थान है जौनपुर में। ये बहते हुए लखनऊ, रायबरेली, प्रतापगढ़, जौनपुर और जौनपुर में जाकर राजघाट नामक जगह में गोमती में मिल जाती है। और जय जौन ये जौनपुर में मिलती है। जौनपुर के बाद जो है गाजीपुर में गोमती नदी फाइनली कहाँ मिल जाती है? गंगा नदी में मिल जाती है। इसकी कुल लंबाई जो है सई नदी की 715 किलोमीटर है। तो यही सब बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं, इसको आप देख सकते हैं। तो ये छोटे-छोटे फैक्ट्स हैं जो महत्वपूर्ण हैं। आगे चलते हैं, अब हम अगली नदी देखते हैं, घाघरा नदी, जिसको हम करनाली नदी के नाम से जानते हैं। तो घाघरा या करनाली नदी का जो उद्गम है, ये घाघरा आपको दिख रही है नेपाल। तो ये जो है इसका उद्गम जो तिब्बत का पठार है, तिब्बत के पठार का विस्तार जो है आपको कहाँ तक मिलता है? नेपाल तक मिलता है।
यहाँ पर मांग चुंगो, मापा चुंगो एक जो है ग्लेशियर है, वहाँ से इसकी उत्पत्ति होती है और ये ताकला कोट से लगभग सैंतीस किलोमीटर उत्तर पश्चिम की ओर स्थित है। और यह नदी पर्वतीय नदी है जो करनाली और मैदान में प्रवेश करके घाघरा कहलाती है। मतलब जब इसका ओरिजिन होता है कहाँ पर, नेपाल में, तो इसको हम क्या कहते हैं, तब इसको हम करनाली नाम से जानते हैं। ध्यान रखिएगा, क्योंकि जगह बदलने से, जैसे गंगा नदी जब जो है पश्चिम बंगाल में और आगे बढ़ती है तो उसका पद्मा और कई सारे अन्य नाम हो जाते हैं, उसी तरह से जब इसकी ओरिजिन होती है तो इसको करनाली कहते हैं। और फिर जो है जब ये उत्तर प्रदेश में आ जाती है, मैदानी भागों में आ जाती है, तब हम इसको घाघरा कहने लगते हैं। इसके बाद जो है ये सीस पानी नामक जगह है, वहाँ से ये उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है और आगे चल के अयोध्या में जाकर ये सरयू के नाम से कहलाने लगती है। किस नाम से? अयोध्या में इसको सरयू नदी के नाम से जानते हैं। ये देखिए, ये पूरा यहाँ से बहराइच, गोंडा, बाराबंकी, ये पूरा जो है बहते हुए अयोध्या, अंबेडकर नगर, बस्ती, संत कबीर नगर, गोरखपुर, देवरिया, इस तरह से जाके ये आगे कहाँ पर, देवरिया के पास बरहज में ये राप्ती नदी में मिल जाती है। तो ये थोड़ा सा हमने आगे निकाल दिया, यहाँ पर जो है ये राप्ती नदी में जो है बरहज के पास देवरिया में मिल जाती है। फिर ये उत्तर प्रदेश से बाहर निकलती है और छपरा नदी में गंगा नदी से ये मिल जाती है। तो इसकी कुल लंबाई कितनी है, एक हज़ार अस्सी किलोमीटर है। तो ये नदी जो है आपने देख ली। चलिए अगली नदी की हम चर्चा करते हैं जिसका नाम है काली नदी या शारदा नदी, जिसके बारे में हमने बात की थी। अभी देखिए ग्रीन कलर से इसको हमने इसीलिए अलग अलग कलर से इसको डिनोट किया है। शारदा नदी या काली नदी, ये जो है कुमायूं हिमा हिमालय के मिलाप ग्लेशियर, कौन सा ग्लेशियर, मिलाप ग्लेशियर से निकलती है और इसको शुरुआत में काली गंगा या गौरी गंगा नाम से भी जानते हैं। इसके एक दो नाम याद रखिएगा, काली गंगा या गौरी गंगा। स्थानीय नाम होता है, स्थानीय मान्यताएं होती हैं, कुछ पौराणिक कहानियां भी जुड़ी होती हैं। तो काली गंगा या गौरी गंगा के नाम से यहाँ जानते हैं। और शारदा नदी और पीलीभीत के बीच जो है, जो नेपाल का बॉर्डर है, इस पे ये बहती हुई, यानी यहाँ से नेपाल की सीमा रेखा निर्धारित करती है पीलीभीत के साथ में। फिर ब्रह्मदेव नामक स्थान है, वहाँ से पीलीभीत में, वहाँ से ये मैदानी भागों में प्रवेश करती है, यानी सबसे पहले पीलीभीत से ये प्रवेश करती है ब्रह्मदेव के बाद जो है, और उसके बाद जो है सीता के पुर के बासरा घाट पे, ये देखिए लखीमपुर और सीतापुर में बैठते हुए ये बासरा घाट नामक जगह पड़ेगी यहाँ सीतापुर में, यहाँ पर ये जाकर घाघरा नदी से मिल जाती है, जिसको हम करनाली नाम से जानते थे। भूलिएगा नहीं, घाघरा का क्या नाम था नेपाल में, करनाली।
ठीक है, अब आपने ये देख लिया, तो हम आगे बढ़ते हैं, अगली नदी की बात करते हैं। अगली नदी हमारी है राप्ती नदी। राप्ती नदी जो है ये देखिए यहाँ पर हमने इसको रेड कलर से दिखाया है, राप्ती। अब ये भी हिमालयी नदी है, रुकुम कोट नामक जगह है नेपाल में, उस वहाँ से इसका उद्गम हो रहा है। इसकी मुख्य सहायक नदी रोहिणी है। अभी रोहिणी की हम आगे चर्चा करेंगे। तो रोहिणी है जो गोरखपुर में राप्ती नदी में के में बाईं तरफ से आकर मिल जाती है। अब ये प्रदेश में बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, गोरखपुर, देवरिया, ये बहते हुए बरहज नामक जगह है, कहाँ पर? देवरिया में, वहाँ पर ये घाघरा नदी में मिल जाती है। ये देख रहे हैं आप, घाघरा ये ब्लैक वाली आ रही है, ब्लैक कलर से, इसमें जो है, और इधर से ये राप्ती आ रही है, ये बहते हुए देवरिया में जो है ये बरहज नामक जगह है। जो लोग उस क्षेत्र के होंगे वो जानते होंगे, यहाँ पर जाकर इसका जो है संगम हो जाता है। और इसकी कुल लंबाई अगर हम देखेंगे तो 640 किलोमीटर इसकी लंबाई है। अभी हमने इसकी एक सहायक नदी की बात की, राप्ती की, वो कौन सी नदी है? रोहिणी। तो अब हम जो है अभी रोहिणी को भी देखेंगे। इसके बाद जो है अगली बड़ी नदी आ रही है, वो है गंडक नदी। गंडक नदी को जैसा कि हमने अभी बात की थी, नेपाल में शालिग्रामी नदी कहते हैं, और उसके बाद जब पहाड़ी से उतरती है नदी तो वो नारायणी कहलाती है, और उत्तर प्रदेश में इसको गंडक नदी के नाम से जानते हैं। इसकी भी दो मुख्य सहायक नदियां हैं, पश्चिम में काली नदी और पूर्व में त्रिशूल गंगा, छोटी छोटी नदियां हैं। तो शिवे शिवालिक श्रेणी का जो त्रिवेणी नामक स्थान पर है ये पार करती है, और नेपाल से निकलने के बाद उत्तर प्रदेश में महाराजगंज, ये देखिए महाराजगंज ये है, महाराजगंज से जो है इसका उत्तर प्रदेश में प्रवेश होता है, और महाराजगंज और कुशीनगर की जो है सीमा पर ये चलते हुए बहती हुई आगे बढ़ती है, और फिर ये निकल जाती है कहाँ पर? बिहार में। बिहार में पटना में जाकर ये गंगा में मिल जाती है, यानी ये गंगा की डायरेक्ट सहायक नदी है, और इसकी कुल जो है लेंथ वो 425 किलोमीटर है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं कि आप डिटेलिंग याद रखें, लेकिन आपको थोड़ी चीज़ें जो है पता होनी चाहिए। अब हमने बात की थी कि राप्ती की एक छोटी सी सहायक नदी है जिसका नाम रोहिणी नदी है। तो रोहिणी नदी के बारे में भी देख लेते हैं। रोहिणी नदी जो है इसका उद्गम कहाँ से होता है? एक तो ये बहुत ही पौराणिक महत्व की नदी है, पौराणिक और बुद्ध बौद्ध काल में इसका जो है बौद्ध ग्रंथों में काफ़ी उल्लेख मिलता है।
तो रोहिणी नदी का जो उद्गम है वो नेपाल में आपने लुम्बिनी सुना होगा और कपिलवस्तु, जहाँ पे भगवान बुद्ध का जो है एक तरह से राज्य भी था और वहाँ पे उनका जन्म हुआ था। तो लुम्बिनी क्षेत्र के रूपनदेही और कपिलवस्तु में शिवालिक पर्वत की चौरिया पहाड़ियों से इसका उद्गम होता है। गोरखपुर के पास ये राप्ती नदी में बाईं ओर से आकर मिल जाती है। ये नेपाल से बहती हुई आती है और गोरखपुर में जो है ये आकर यहाँ पर राप्ती नदी में मिल जाती है तथा बाद में घाघरा में घाघरा घाघरा जो है गंगा नदी में फिर राप्ती राप्ती जो है घाघरा मिलती है, घाघरा जो है गंगा नदी में मिल जाती है। तो इस तरह से ये भी जो है एक छोटी नदी है, बस आपको नाम ज़रूर पता होना चाहिए। नेपाल में कपिलवस्तु या लुम्बिनी के पास से इसकी ओरिजिन हो रही है और ये किसकी सहायक नदी है ये आपको पता होना चाहिए, राप्ती नदी की सहायक नदी है। और एक जो है बौद्ध ग्रंथ है कुणाल जातक, उसके अनुसार बुद्ध काल में जो साक वंश था और कोलीय वंश था, उनमें जो है ये क्षत्रिय वंश थे, उनमें जो है दोनों राज्यों की सीमा का निर्धारण रोहिणी नदी से होता था। आगे बढ़ते हैं, सोन नदी या स्वर्ण नदी की अब हम बात कर लेते हैं। तो सोन नदी देखिए मध्य प्रदेश से निकलती है नीचे नीचे ये, और ये सोनभद्र को पूरा क्रॉस करते हुए बिहार में चली जाती है। तो अगर हम इसका उद्गम देखेंगे तो मध्य प्रदेश में सेसा कुंड नामक जगह है अमरकंटक की पहाड़ियों में, वहाँ से सोन नदी का उद्गम हो रहा है। उसके बाद जो है मिर्जापुर एवं सोनभद्र जिले दोनों से ही, भले यहाँ पर मैप में पूरा सही से नहीं बना है, मिर्जापुर में भी थोड़ा बहुत टच करती होगी, तो मिर्जापुर इसको जो है थोड़ा सा सुधार लेते हैं, मान लीजिए मिर्जापुर और सोनभद्र ऐसे जा रही होगी, तो मिर्जापुर और सोनभद्र से होते हुए ये बिहार में प्रवेश करती है और पटना के निकट गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। अब सोन की भी कुछ सहायक नदियां हैं, आपने रिहंद नदी का नाम सुना होगा जिस पर रिहंद बांध बना हुआ है। तो सोन की सहायक नदी है रिहंद, कन्हर जिसको कुन्हड़ नाम से भी जानते हैं, एक छोटी और नदी ने आपने सुनी होगी बनास, एक गोपद और एक उत्तरी कोयल, ये सभी जो है इसकी सहायक नदियां हैं और इसकी कुल लंबाई 780 किलोमीटर है। तो इसकी सहायक नदियों के नाम थोड़ा सा याद रखिएगा कि इसकी सहायक नदियां कौन सी हैं। रिहंद नदी, कन्हर नदी, बनास नदी, गोपद नदी, उत्तरी कोयल, ये छोटी छोटी नदियां हैं लेकिन ये सोन नदी की सहायक नदियां हैं और इसकी आपको ओरिजिन पता है, अमरकंटक की पहाड़ियों से होती है। उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर और सोनभद्र से ये प्रवाहित होती है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं टोंस नदी की या तमसा नदी की। तो टोंस नदी भी आप देखिए कहाँ से निकल रही है, प्रायद्वीपीय पठार की बात हो रही है। टोंस नदी भी मध्य प्रदेश के, हमने बताया था ना, मैहर नामक स्थान है, वहाँ पर एक कुंड है तमसा नदी, और उसी के नाम पर इसका एक नाम जो है जो बोला जाता है वो क्या बोला जाता है, तमसा।
जो इसका पौराणिक उल्लेख मिलता है वो तमसा नदी के नाम से मिलता है। और ये जो है जो मैहर के निकट जो है जहाँ से उत्पत्ति हो रही वो तैमूर कैमूर श्रेणी है। और टोंस की प्रमुख जो है सहायक नदी कौन सी है? बेलन नदी है। जैसा कि हमने बताया था बेलन, ये देखिए छोटी सी एक बेलन नदी है, ये सोनभद्र से ही निकलती है, मिर्जापुर होते हुए प्रयागराज में जाकर टोंस नदी में मिल जाती है। और इसके आसपास जो है पुरातात्विक खनन बहुत बृहद स्तर पे किया गया है, इसीलिए उस पूरे एरिया को बेलन नदी घाटी के नाम से जानते हैं। तो टोंस और गंगा नदी का जो संगम होता है वो कहाँ पर होता है? वो प्रयागराज में होता है, लेकिन सिरसा नामक एक स्थान है प्रयागराज में, वहाँ होता है। दो सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है। और टोंस नामक एक अन्य नदी भी है, कंफ्यूजन ना हो इसलिए इसको स्पेशली यहाँ पर आपको मैं बता रहा हूँ कि टोंस नाम की एक और नदी है जो यमुना में मिलती है और उसका उद्गम कहाँ से होता है? बंदरपुछ की पहाड़ी, जो बंदरपुछ पहाड़ी उत्तराखंड से, जहाँ से गो कौन सी नदी निकलती है? यमुना नदी निकलती है, लेकिन वो वहीं से निकलती है और यमुना में मिल जाती है टोंस नदी वहाँ वाली, लेकिन उसका उत्तर प्रदेश में कोई प्रवाह नहीं होता। इसलिए जो है अगर कभी कंफ्यूजन हो तो याद रखिएगा टोंस नदी नाम से दो नदियाँ हैं। तो ये टोंस हो गई, इसकी सहायक बेलन नदी आपने देख ली। अब हम आगे बात कर लेते हैं कर्मनाशा नदी की। तो ये जो कर्मनाशा नदी है, हो सकता है आप लोगों ने कम नाम सुना हो, ये बिहार के कैमूर जिले में कैमूर श्रेणी से निकलती है और उत्तर प्रदेश में ये जो है मिर्जापुर से, मिर्जापुर, सोनभद्र और उसके बाद चंदौली, वाराणसी और गाजीपुर से होकर बहती है और उसके बाद फाइनली फिर जो है ये बिहार में जाकर बक्सर के पास में कहाँ मिल जाती है? गंगा नदी में मिल जाती है। तो इसका नाम ध्यान रखिएगा, इसका नाम है कर्मनाशा नदी। आगे बढ़ते हैं, अगली नदी हमारी जो है वो है हिंडन नदी। हिंडन नदी को अगर आप देखना चाहें, हिंडन नदी भी जो है हिमालयी नदी है जो ऊपरी शिवालिक टल की तलहटी से निकलकर गंगा यमुना के बीच में, इधर देखिए गंगा नदी है ग्रीन कलर से दिख रही है, इधर यमुना नदी दिख रही है, इसके बीच में बहती है सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरपुर, बागपत, मेरठ, गाजियाबाद होते हुए और जो है होते हुए ये यहाँ पर आते कहाँ पर मिल जाती है? दिल्ली के निकट जो है ये यहाँ पर आकर यमुना नदी में मिल जाती है। तो गाज़ियाबाद में जो है के पास, सॉरी गौतम बुद्ध नगर में आकर, गौतम बुद्ध नगर में इसका संगम होता है किससे? यमुना नदी से। और कौन सी जगह है, अगर पर्टिकुलर जगह आप याद रख सकते हो, ज़रूरत नहीं है, मोमनाथल नामक जगह है जहाँ पर ये आकर नोएडा या गौतम बुद्ध नगर में यमुना में मिल जाती है। अगली नदी की हम बात कर लेते हैं। अगली नदी हमारी चंबल नदी है। चंबल नदी थोड़ा सा बड़ी नदी है, लगभग 1050 किलोमीटर ये बहती है, क्योंकि दो तीन स्टेट की सीमा को पार करके ये बहती है। तो चंबल नदी का जो उद्गम होता है ये मध्य प्रदेश में महू नामक पहाड़ी है, सॉरी जानापाव नामक पहाड़ी है, वहाँ पर महू नामक स्थान से इसकी उत्पत्ति होती है। और चंबल की कई सारी सहायक नदियों के बारे में आपने पढ़ा होगा। तो चंबल की जो सहायक नदियां हैं उसमें प्रमुख कौन सी हैं? सिंध नदी, सिप्ता नदी, पार्वती नदी और बनास नदी, जिसकी हमने बात की थी। तो आप ये देखिए, ये चंबल नदी जो है निकल रही है मध्य प्रदेश में, उसके बाद राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा पर बहती है ये। उसके बाद जो है ये उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की सीमा पर बहते हुए आती है, आगे बढ़ती है और इटावा के पास जो है एक स्थान पर आकर ये उत्तर प्रदेश में किस में मिल जाती है? यमुना नदी में मिल जाती है। तो चंबल नदी मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश राज्यों की सीमा का भी निर्धारण करती है, इसको ध्यान रखिएगा। और ये इंटर कहाँ से करती है उत्तर प्रदेश में? आगरा से इंटर करती है। इसकी जो है धारा बहुत ही अनियमित मानी जाती है और इस ये जो है अपने बीहड़ बनाने के लिए बहुत ही बदनाम नदी है। और जो अवनालिका अपरदन आपने पढ़ा होगा, तो अवनालिका अपरदन जो है चंबल के बीहड़ों में बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए वहाँ पर जो है केवल कुछ कांटेदार वृक्ष ही उगते हैं, वहाँ पर खेती बाड़ी लायक जो है वो जगह नहीं होती है। चंबल नदी पर कई सारे बांध बनाए गए हैं, जिसमें गांधी सागर बांध है, राणा प्रताप जो है सागर बांध है और जवाहर सागर बांध है। कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि ये बांध किन नदियों पर बने हुए हैं। आगे बढ़ते हैं, अगली नदी है बेतवा या बेत्रवती नदी। तो बेतवा नदी, बेतवा नदी का उद्गम जो होता है ये रायसेन जिला मध्य प्रदेश से होता है। आप यहाँ देख सकते हैं ग्रीन कलर में बेतवा है, रायसेन जिले से इसका उद्गम होता है। ललितपुर से ये उत्तर प्रदेश में एंट्री करती है और मध्य प्रदेश में अगर देखा जाए तो भोपाल, ग्वालियर से बहते हुए ललितपुर से एंट्री करती है, फिर आगे बढ़ती है झांसी, झांसी के बाद जालौन, जालौन के बाद हमीरपुर और हमीरपुर में ये चंबल नदी में जाकर मिल जाती है। तो ये कुल कितना ट्रेवल करती है? लगभग 480 किलोमीटर इसका पूरा रन है, मतलब इस नदी की पूरी लंबाई 480 किलोमीटर है।
एक और छोटी सी नदी है धसान नदी, यहाँ पर हमने बनाने का प्रयास किया है। तो ये भी जो है मध्य प्रदेश में निकलती है। और ये धसान क्या है, ये बेतवा की सहायक नदी है। तो और बेतवा में बाएं तरफ से आकर जुड़ रही है ये। ये नदी जो है मध्य प्रदेश के रायसेन ज़िले से ये भी निकलती है और उत्तर प्रदेश के ललितपुर से ही, ललितपुर ये देखिए यहाँ से ये बहती हुई ललितपुर से और मध्य प्रदेश के साथ सीमा बनाते हुए फिर उसके बाद जो है ये जाकर जालौन में जो है किसी स्थान पर मिल जाती है बेतवा नदी में, और फिर आगे बेतवा नदी मिल के जाती है कहाँ पर, यमुना नदी में। तो अगली नदी हम देखते हैं। अगली जो है यमुना की एक सहायक नदी है केन नदी। केन का जो है जो पौराणिक नाम है या संस्कृत नाम कह लीजिए या पुराना नाम कह लीजिए, उसको कर्णवती नदी के नाम से जानते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कर्णवती नदी। अब केन नदी है कहाँ पर, पहले तो ये देखिए इसका भी ओरिजिन जो है प्रायद्वीपीय पठार यानी मध्य प्रदेश से हो रहा है। ये कैमूर पहाड़ियों से निकलती है और बुंदेलखंड से गुजरते हुए मध्य प्रदेश का जो बुंदेलखंड एरिया है बांदा जिले से उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती। कहाँ से? बांदा जिले से। ये बांदा जिला है, बांदा जिले से प्रवेश करती है और बांदा में ही जो है ये भोजहा, भोजहा जो है बांदा में ही स्थान है, वहाँ पर जाकर ये जो है यमुना में मिल जाती है। ये देखिए बांदा में ही ये मिल जाती है। तो इसकी लंबाई ज़रूरी नहीं है याद रखें, बस सामान्य जानकारी के लिए बता दूं, 308 किलोमीटर इसकी लंबाई है। अगली नदी जो है जो यमुना की सहायक नदी है वो है सिंध नदी, या इसको काली सिंध के नाम से भी जानते हैं। कहाँ पर है काली सिंध? ये देखिए यहाँ पर हमने ग्रीन कलर से इसको डिनोट किया है, सिंध नदी या काली सिंध के नाम से जानते हैं। ये कहाँ से आ रही है? इसका ओरिजिन जो है राजस्थान से हो रहा है। इसको थोड़ा सा और पीछे हमको ले जाना चाहिए। ये जो पीले वाला है ये राजस्थान से निकल रही है, टोंक जिला है, टोंक जिले में नैनवास नामक कोई जगह होगी, वहाँ से निकलती है और उसके बाद जो है जालौन से उत्तर प्रदेश में इंटर करती है और जालौन से एंट्री करने के बाद जालौन में ही जाकर यमुना नदी में मिल जाती है। ये देखिए यहाँ पर ये बहते हुए आती है और ये जालौन में यमुना नदी से मिल जाती है। इसकी लंबाई की हम बात करें तो 418 किलोमीटर इसकी लंबाई है। चलिए हम लोगों ने पढ़ लिया। अब हम यमुना नदी तंत्र को थोड़ा सा एक बार रिवाइज कर लें, अगर आपसे कुछ चीज़ें छूट रही हों।
तो यमुना नदी में टोंस कहाँ पर मिल रही है? उत्तराखंड में मिल जाती है, ऊपर वहीं से निकलती है बंदरपुछ पहाड़ी से और वहीं से यमुना में मिल जाती है। यमुना नदी में एक और नदी मिल, छोटी सी मिलती, गिरी नदी। ये छोटी नदियों का इसलिए नाम ले ले रहे हैं कि कम से कम आपको इतना याद होना चाहिए कि ये यमुना की सहायक है। ये उत्तराखंड में ही इसका वहाँ पर मिलन हो जाता है, उत्तर प्रदेश में ये नहीं आती है। एक नदी और है आसन नदी, ये उत्तराखंड में ही जो है मिल जाती है। उसके बाद यमुना में सिंध, अभी जस्ट हमने जो पहले पढ़ा जो राजस्थान से निकल के आ रही है, ये जग मनपुर जालौन के पास जो है मिलती है यमुना में। यमुना में चंबल कहाँ मिलती है? इटावा में जो है चकरपुर गांव कोई है वहाँ पर मिलती है। पचनदा नामक कोई जगह शायद पड़ती है वहाँ पर। फिर यमुना में बेतवा नदी कहाँ पर मिलती है? हमीरपुर के पास आकर जो है बेतवा मिल रही है। केन नदी कहाँ पर मिलती है? भोजहा नामक स्थान बांदा में आके मिलती है। हिंडन नदी कहाँ मिल रही है? नोएडा के पास आकर मिल रही है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण चार्ट था जो आपको याद करना चाहिए। अब कभी-कभी प्रश्न पूछ लिया जाता है आपसे कि गंगा नदी के किनारे प्रमुख स्थल, यमुना नदी के किनारे बने स्थापित, तो आपने पूरा मैप बेस्ड अभी देखा ही है, लेकिन आपको एक रिवीजन करा देते हैं। सबसे पहले गंगा नदी से शुरुआत करते हैं। गंगा नदी के किनारे आप देखेंगे कानपुर, बड़े शहरों की हम बात कर रहे हैं जो प्रसिद्ध हैं धार्मिक दृष्टि से या किसी अन्य दृष्टि से, वाराणसी, गढ़मुक्तेश्वर, कन्नौज, इलाहाबाद जिसको अब हम प्रयागराज कहते हैं, और गाजीपुर। उसके बाद यमुना नदी की अगर हम बात करें तो यमुना नदी के किनारे जो प्रमुख नगर पड़ते हैं वह है मथुरा, वृंदावन, आगरा, इटावा, कालपी, कौशाम्बी और हमीरपुर। सरयू नदी के किनारे सबसे जो है मशहूर जो है या प्रसिद्ध है अयोध्या। उसके बाद गोमती नदी जो है, गोमती नदी क्योंकि लखनऊ की राजधानी के बीचों बीच से जाती है लखनऊ से, तो लखनऊ आपको याद रखना है, जौनपुर याद रखना है, सुल्तानपुर, शाहजहाँपुर, सीतापुर और लखीमपुर खीरी। इसके बाद राम गंगा नदी की बात करें तो बिजनौर, मुरादाबाद, बरेली और बदायूं। राप्ती नदी की बात करें तो गोरखपुर तो राप्ती नदी के लिए फेमस ही है, बस्ती, गोंडा, बहराइच, यहाँ से भी जो है इसका प्रवाह होता है। आगे बढ़ते हैं, अब उत्तर प्रदेश में प्रमुख बांध जो बने हैं एक, एक नज़र उनको हम देख लेते हैं। हालांकि बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट है, लेकिन जल्दी जल्दी देख लेते हैं किस नदी पर बने हैं, किस स्थान पर हैं। अभी हमको काफ़ी पढ़ना है इस चैप्टर में। जिरगो बांध जिरगो नदी पर है मिर्जापुर नामक स्थान पे। अरौरा ये गराई नदी पर है मिर्जापुर में। मेजा अभी निर्माणाधीन है, बेलन नदी पर है मिर्जापुर में। अदवा, अदवा नदी पर है मिर्जापुर में। रामगंगा, रामगंगा नदी, अधिकतर बांध के नाम तो नदियों के नाम पर ही होते हैं। ये धामपुर जगह पड़ती है बिजनौर में। फिर गोविंद बल्लभ पंत सागर जो कि जो है काफ़ी बड़ा है, रिहंद बांध के नाम से भी इसको जानते हैं। ये रिहंद नामक नदी पर है और पिपरी नामक स्थान है सोनभद्र में। ओबरा बांध रिहंद नदी पे बना है, ये भी सोनभद्र में है। काठी रामगंगा पर बना है और ये बिजनौर में है। माता टीला बांध कई बार पूछा गया है, बेतवा नदी पर है और इसका जो लोकेशन है वो झांसी है। मुसा कहंद कर्मनासा नदी पर है, जिसके बारे में हमने पढ़ा, चंदौली में ये बांध है। कालागढ़ रामगंगा पर है नदी पर, कालागढ़ नामक स्थान पर। मौदहा ये भी पूछा जा चुका है, ये बिरमा नदी पर है और हमीरपुर में है। इसके बाद और देख लेते हैं, थोड़े से बांध बचे हुए हैं। सुकमा डुकमा डैम कई बार पूछा गया है, महत्वपूर्ण है, इसकी नदी पूछी जा चुकी है, ये बेतवा नदी पर है झांसी में। चंद्रप्रभा चंदौली, चंद्रप्रभा आपने जो है चंद्रप्रभा नेशनल सॉरी अभ्यारण्य भी पढ़ा होगा चंदौली में। कन्हर, कन्हर नदी पे है सोनभद्र में। परीक्षा बांध ये भी पूछा जा चुका है एग्जाम में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बेतवा नदी पे है झांसी में। गढ़वा चित्रकूट में है। जामनी, जामनी नदी पे ललितपुर में। अर्जुन बांध अर्जुन नदी पे है महोबा में। झलारपुर करदिया महोबा में है। रोहिणी, रोहिणी नदी के बारे में हमने पढ़ा था, तो ये रोहिणी नदी पर रोहिणी नाम से ही बांध है जो कि ललितपुर में पड़ता है। फिर शहजाद बांध शहजाद नदी पे ललितपुर में। गोविंद सागर बांध शहजाद नदी पर ललितपुर में। सजनाम, सजनाम नदी पर ललितपुर में। पथराई, पथारी और सुखनाई नदियों पर है झांसी में। तो ये ढेर सारे हमने पढ़े। अब हम जो है नदियों से आगे बढ़ते हैं और उत्तर प्रदेश में कृषि पर जो है फोकस करते हैं। तो उत्तर प्रदेश में कृषि और सिंचाई जो आज हमारे आज के लेक्चर का जो है एक प्रमुख पार्ट है। तो उत्तर प्रदेश कृषि की दृष्टि से एक संपन्न प्रदेश है, आप लोग जानते ही हैं, और उत्तर भारत की अर्थव्यवस्था में और इसका योगदान तो है ही है। उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था में कृषि का प्रमुख योगदान है। जनगणना 2011 के अनुसार देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में कुल जो जो क्वेश्चन पूछा जा चुका है वो ये है कि कार्यशील जनसंख्या का प्रतिशत प्राथमिक क्षेत्र यानी कृषि में जो है 59.3 प्रतिशत है, जिसमें कुल कृषि श्रमिक जो है तीस दशमलव तीन है और कृषक जो है उनतीस उनतीस प्रतिशत के लगभग हैं। ये सब सीधे फैक्ट हैं, आपसे पूछे जाते हैं। उत्तर प्रदेश में लगभग चौहत्तर प्रतिशत सीमांत कृषक हैं, सोलह प्रतिशत लघु कृषक हैं, अभी इनकी हम परिभाषा डिस्कस करेंगे। दस प्रतिशत जो है बड़े कृषक हैं। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश में कुल कितने कृषि जलवायु क्षेत्र हैं, क्वेश्चन कई बार पूछा भी जा चुका है। नौ कृषि जलवायु क्षेत्र हैं। और उत्तर प्रदेश में मृदा समूहों की बात करें यानी मिट्टी के कितने समूह क्षेत्र आते हैं, आठ मृदा समूह आते हैं। अब हम कृषि जलवायु प्रदेश की बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश में कृषि जलवायु क्षेत्र यानी जलवायु के आधार पर जो ये दिया हुआ है कुल नौ क्षेत्र हैं, जिसको हमने पहले भी पढ़ा है।
तो नौ क्षेत्र कौन कौन से हैं, जल्दी जल्दी इसका देख लेंगे। भाभर और तराई रीजन, पिछले लेक्चर में इसको हम लोगों ने मैप बेस्ड भी पढ़ा है, तो आप उसका भी सहारा ले सकते हैं। भाभर में जो है, जो ऊपर उत्तर उत्तर प्रदेश का जो जो हिमालय की तलहटी वाला क्षेत्र है, यानी नेपाल से जो है के नीचे और उधर जो है हिमाचल के नीचे वाला, वो उधर का पूरा भाभर और तराई क्षेत्र आता है। यानी यूँ कहें तो अगर हम जो है सहारनपुर से शुरुआत करते हैं और देवरिया तक, तो ये जो है एक चौड़ी पट्टी जो है भाभर और तराई क्षेत्र में आती है, जिसमें सारे उत्तरी ज़िले लगभग शामिल हैं। फिर इसके बाद पश्चिमी मैदान, जो पश्चिम क्षेत्र का मैदान है, यानी मेरठ मंडल के आसपास का क्षेत्र जो है वो है। मध्य पश्चिमी मैदान में बरेली बरेली और मुरादाबाद का क्षेत्र आता है। दक्षिण पश्चिमी समशुष्क मैदान, इसमें आगरा जो राजस्थान से जुड़ा हुआ बॉर्डर है उत्तर प्रदेश का। उसके बाद मध्य मैदान में देखेंगे तो कानपुर और लखनऊ मंडल तथा फतेहपुर क्षेत्र आ जाता है। बुंदेलखंड क्षेत्र आप जानते हैं कुल सात जिले हैं, जिसमें झांसी, चित्रकूट पूरा मंडल है। उत्तर पूर्वी मैदान में जो पूर्वांचल बचा हुआ यानी गोरखपुर मंडल सहित गोंडा का क्षेत्र। पूर्वी मैदान जो है उसमें वाराणसी, फैजाबाद, आजमगढ़ मंडल, प्रयागराज मंडल के कुछ क्षेत्र आते हैं। और इसके बाद जो है विंध्य क्षेत्र बचा, जिसमें मिर्जापुर, सोनभद्र और दक्षिणी प्रयागराज का क्षेत्र आता है। तो इस तरह से ये नौ कृषि जलवायु क्षेत्र हो गए। अब हम फसल उत्पादन की बात करें तो जिस तरह से भारत में तीन प्रमुख जो है फसल के सीजन है, उसी प्रकार से उत्तर प्रदेश में भी तीन सीजन हैं। तो सबसे पहले जो है खरीफ की फसल, तो खरीफ की फसल आप जानते हैं जून जुलाई में बोई जाती है और अक्टूबर नवंबर में जो है इसको हम काट लेते हैं। इनके लिए क्या होता है, अधिक जल तथा अधिक तापमान की आवश्यकता होती है। खरीफ में सबसे प्रमुख जो फसल है वो धान है या चावल की खेती होती है। उसके अलावा ज्वार, बाजरा, मक्का, तिल, मूंगफली, सोयाबीन, ये सब आप लोग जानते हैं, इसमें बहुत फोकस नहीं करना है। रबी की फसल, इसको आप जाड़ों की फसल भी कह सकते हैं। जब खरीफ की फसल काट ली जाती है तो शीत ऋतु की शुरुआत यानी अक्टूबर नवंबर में इसको बोया जाता है, जिसमें जो सबसे मेजर क्रॉप जो है वो कौन सी है, वो गेहूं आती है। अगर कभी रबी खरीफ इत्यादि में जो है कोई कन्फ्यूजन हो तो खरीफ में आप हमेशा धान याद रखिए या चावल, और रबी में आप गेहूं याद रखिए, तो आप कभी नहीं भूलेंगे कि इसकी बुआई का सीज़न क्या है और जो है कब ये बोई जाती है। उसके अलावा रबी में गेहूं, जौ, चना, सरसों, मटर, मसूर, आलू इत्यादि है। इसके अलावा कई ऐसी भी फसलें हैं, क्योंकि अब तो इतनी ज़्यादा एडवांसमेंट हो गई कृषि में, जो रबी में भी बो दी जाती है, खरीफ में भी बो दी जाती है। तो उसके बाद हम जायद की फसलों की बात करते हैं। जायद की फसलें जो है मार्च अप्रैल में बोई जाती हैं, जब हल्का हल्का जो है तापमान में गर्मी आना शुरू होती है जाड़े के बाद, और इसको जून जुलाई में जब गर्मी अपनी चरम पे होती है उस समय जो है इसको काट लिया जाता है। तो इसमें मुख्य रूप से अगर आप देखें इसमें तरबूज, खरबूज, खीरा, करेला, ककड़ी और ज़्यादातर जो है सब्जी और इस तरह से जो है सलाद वाली क्रॉप्स जो है इसमें होती है। तो ये प्रमुख तीन जो है सीजन हो गए। अब हम राज्य के प्रमुख फसलों पे अगर चर्चा करें तो सबसे प्रमुख फसल जो है गेहूं और चावल ही है। तो गेहूं में अगर देखेंगे तो गेहूं उत्तर प्रदेश के लगभग 24% भूभाग पर बोई जाती है और ये हेक्टेयर वगैरह आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि वैसे भी ये आंकड़े अभी अपडेट किए ही नहीं सरकार ने। वही 15-16 की जो है जो कृषि संगणना रिपोर्ट है, आज भी उसके आधार पे ही सारी रिपोर्टिंग चल रही है। सर्वाधिक उत्पादकता का जो क्षेत्र है वो गंगा यमुना का जो दोआब है, गंगा यमुना का जो मैदान है, जहाँ पर प्रमुख रूप से जो है जलोढ़ मृदा पाई जाती है, एलुवियल सॉइल, उसमें जो है ये होता है। गेहूं के लिए 50 से 75 सेंटीमीटर की वर्षा लगभग होनी चाहिए और बुआई के समय 10 से 15 डिग्री का तापमान, यानी कि जो है ये जो है रबी की फसल है, ये आप जानते हैं। चावल या धान, वैसे चावल कहना ज़्यादा उचित नहीं होता है क्योंकि मूल रूप से धान का हम उगाते हैं, उससे चावल निकलता है। तो धान जो है ये लगभग इसमें 5.65 मिलियन हेक्टेयर पर इसकी खेती की जाती है। बोते समय लगभग इसके लिए 20 डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान, जो कि अगर जब वर्षा हो रही होती है जुलाई में, उस समय हो ही जाता है, और पकते समय लगभग 27 डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान चाहिए होता है और 75 से 125 सेंटीमीटर इसको औसत जो है वर्षा चाहिए। क्यों? क्योंकि ये जो है ज़्यादा पानी इसको चाहिए होता है, इसीलिए जो है ये खरीफ की फसल है। और लगभग 18% भूभाग पे जितनी भी कृषि होती है उसमें से 18% पर चावल की खेती हम करते हैं। अब ये उत्तर प्रदेश के प्रमुख जो है तराई क्षेत्रों में, जो उत्तर प्रदेश में जो है नेपाल के नीचे का जो पूरा बेल्ट है, जिसको हम तराई और भाबर क्षेत्र कहते हैं, उसमें जो है इसकी जो है प्रमुख रूप से खेती होती है। जैसे महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, कुशीनगर, देवरिया, गोरखपुर, बस्ती, गोंडा, बहराइच, श्रावस्ती, सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, खरी, पीलीभीत, सहारनपुर, मऊ, बलिया, वाराणसी, लखनऊ आदि जिलों में इसकी खेती प्रमुख रूप से की जाती है। चना चना जो है ये हल्क ये बुंदेलखंड की जो है प्रमुख जो है फसल अगर इसको हम कह सकते हैं, तो यहाँ पर लगभग बुंदेलखंड के ही ज़िले दिए हैं, बाकी बाराबंकी, सोनभद्र, कानपुर, जालौन इन सब में भी होती है, लेकिन मेनली जो है बुंदेलखंड की होती है। इसके लिए उपजाऊ मिट्टी की ज़रूरत होती है, 30 से 50 सेंटीमीटर वर्षा, यानी वर्षा बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए, और बोते समय जो है थोड़ा सा 15 से 20-25 डिग्री तक का तापमान चाहिए। मक्का की फसल जो है ये एक ऐसी खाद्य फसल है जो उद्योगों के लिए कच्चे माल के लिए उगाई जाती है और राज्य में मेरठ, बहराइच, जौनपुर, फिरोजाबाद, एटा, मैनपुरी आदि जिलों में इसकी प्रमुख रूप से खेती की जाती है। गन्ना उत्तर प्रदेश की सबसे नगद नगदी फसल है, कैश क्रॉप है, और ये जो है पूरे भारत में सर्वोच्च उत्पादन इसका होता है। और अगर 15-16 के जो पुराने आंकड़े जो अभी तक जो है वैलिड हैं वही चल ही रहे हैं, तो इसमें पूरी खेती में 43.8% जो है पूरे देश की खेती में उत्तर प्रदेश में खेती की जाती है। प्रदेश में जो पूरा गन्ना उत्पादन है वो तराई बेल्ट में और गंगा यमुना के मैदान में होता है। अब वो सारे ज़िले हमको फिर से याद करने की ज़रूरत नहीं है। आगे हम बढ़ते हैं, कपास की बात करते हैं। कपास का उत्तर प्रदेश में बहुत ज़्यादा स्कोप तो नहीं है, लेकिन बुंदेलखंड और रुहेलखंड जो एरिया है, रुहेलखंड कौन सा एरिया है? रुहेलखंड जो है जो बरेली मंडल और मुरादाबाद के आसपास का क्षेत्र है, और प्लस गंगा यमुना के दोआब में रुहेलखंड और बुंदेलखंड क्षेत्रों में सिंचाई के सहारे कपास की खेती की जाती है, क्योंकि कपास के लिए काली मृदा या कपासी मृदा का प्रमुख रूप से योगदान होता है। सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मेरठ, हाथरस, गाजियाबाद, अलीगढ़, मथुरा, मैनपुरी, फर्रुखाबाद में कपास होती है। सरसों जो है प्रदेश में स्वतंत्र रूप से खेती होती है। गेहूं, मटर और जौ के साथ मिश्रित कृषि यानी मिक्स्ड क्रॉपिंग के पैटर्न में भी इसकी होती है और राज्य के लगभग सभी भागों में इसकी खेती की जाती है, इसलिए कोई ऐसा स्पेसिफाइड एरिया नहीं है। बाजरा जो है शुष्क जलवायु, क्योंकि मोटे अनाजों में आता है, वहाँ पर इसकी खेती होती है जहाँ पर कम वर्षा होती है, इसलिए बुंदेलखंड इसका एक सबसे, और बुंदेलखंड और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जो है जो राजस्थान से टच वाले ज़िले हैं जैसे आगरा, मथुरा, बदायूं, अलीगढ़, मुरादाबाद, एटा, फिरोजाबाद और कानपुर में जो है इसकी प्रमुख रूप से खेती होती है। इसके बाद अरहर, इसका मुख्य रूप से उत्पादन जो है महोबा, लखीमपुर खीरी, प्रयागराज, लखनऊ, वाराणसी, बांदा, झांसी आदि जिलों में होता है। जौ की खेती शुष्क एवं कांप मृदा में की जाती है। अफीम की खेती जो है बहुत ज़्यादा नहीं होती है, कुछ ही ज़िले हैं जिनमें से सबसे बड़ा उत्पादक ज़िला बाराबंकी है, यहाँ पर एक अफीम की फैक्ट्री भी है। इसके अतिरिक्त गाजीपुर में भी अफीम की फैक्ट्री है, वहाँ पर भी इसकी खेती की जाती है। और सॉरी, गाजीपुर में ही एकमात्र फैक्ट्री है अफीम की, क्योंकि वहाँ पर मतलब बाराबंकी में नहीं है। नेक्स्ट हमारी क्रॉप तो सब हो गई। अब हम जो है बात करते हैं जो किसानों का सामान्य वर्गीकरण हमने पढ़ा था, तो सीमांत किसान या मार्जिनल किनको हम कहते हैं, ऐसे किसान जिनके पास एक हेक्टेयर, एक हेक्टेयर कितना होता है, 2.5 एकड़ होता है, एक हेक्टेयर तक ज़मीन हो या उससे कम ज़मीन हो, उनको हम सीमांत कृषक कहते हैं। उसके बाद उससे थोड़ा सा ऊपर आता है लघु कृषक, तो इनके पास 2 हेक्टेयर या उससे कम ज़मीन होगी, एक हेक्टेयर के बीच में, एक हेक्टेयर से 2 हेक्टेयर के बीच में ज़मीन होगी तो वो लघु किसान कहलाएंगे। उसके बाद अर्ध मध्यम किसान आ जाते हैं जिनके पास 2 से 5 हेक्टेयर तक की ज़मीन हो। इसके बाद आ जाते हैं मध्यम कृषक जिनके पास 5 से 10 हेक्टेयर तक ज़मीन हो। और उसके बाद जो है बड़े किसान आ जाते हैं जिनको आप बृहद कह सकते हैं, जिनके पास जो है 10 हेक्टेयर से ज़्यादा की कृषि भूमि हो, उनको हम कहते हैं बड़े किसान। फिर उत्तर प्रदेश में औसत जोतों का आकार अभी तक वही पंद्रह सोलह का ही डेटा चल रहा है, लेकिन यही वैलिड है। तो सीमांत कृषक के पास कितना है हेक्टेयर में पॉइंट थ्री एट, लघु के पास वन पॉइंट थ्री नाइन, अर्ध मध्यम के पास टू सेवन वन, मध्यम के पास पाँच दशमलव पाँच एक और बृहद के पास चौदह दशमलव नौ आठ। और अगर औसत की बात करें तो उत्तर प्रदेश में सभी आकार के वर्गों का जो औसत जोत का आकार है वो पॉइंट सेवन थ्री हेक्टेयर है। इसको याद कर लीजिएगा, एग्जाम में ये आ चुका है प्रश्न। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश में कुल क्रिया कार्यशील जनसंख्या में कृषक कितने हैं? लगभग उनतीस प्रतिशत हैं और वही कृषि श्रमक जो श्रमिक हैं, लेबर हैं, वो थर्टी पॉइंट नाइन है। तो इस तरह से एक टोटल बैठता है फिफ्टी नाइन पॉइंट थ्री। तो अगर दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार आपसे पूछ लिया जाए कि उत्तर प्रदेश में कृषि क्षेत्र में कितने लोग जो है सेवायोजित हैं, तो आप बताएंगे फिफ्टी नाइन पॉइंट थ्री परसेंट। अब अगर जो अभी हमने सीमांत कृषक और इनकी बात की थी, देखिए यहाँ पर चौहत्तर प्रतिशत किसान तो सीमांत हैं, उसके बाद सोलह प्रतिशत लघु हैं और दस प्रतिशत बड़े कृषक हैं। यही एक समस्या है। अब उत्तर प्रदेश में कृषि से संबंधित संस्थान आपसे प्रायः पूछ लिए जाते हैं। वैसे तो आप लोगों ने इसको अच्छे से याद ही कर रखा होगा, तो एक एक करके थोड़े से जो महत्वपूर्ण हैं उनको देख लेते हैं। जैसे भारतीय साग अनुसंधान, इसको साग सब्जी वाला साग है ये, भारतीय साग अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? वाराणसी में। भारतीय दाल अनुसंधान संस्थान या दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में है। Indian Institute of Pulse Research, ये एक ही चीज़ है, दो बार लिख गई, एक बार हिंदी में लिख गई, एक बार इंग्लिश में लिख गई है। आगे बढ़ते हैं, Indian Institute of Sugar Cane Research, ये कहाँ पर है? ये लखनऊ में है, कई बार पूछा जा चुका है। इसको आप हिंदी में गन्ना अनुसंधान संस्थान भी कहते हैं। इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? इज्जत नगर बरेली में है ये। इज्जत नगर बरेली में ही एक महत्वपूर्ण इंस्टीट्यूट है केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान। झांसी में भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान है, जिसको इंग्लिश में कहेंगे Indian Grassland and Fodder Research Institute. फिर राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान से, से है, झांसी में है। फिर लखनऊ में केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान ट्रॉपिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट, कई बार पूछा जा चुका है, लखनऊ में है। केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान, ये मखदुम नामक स्थान है मथुरा में। उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद है, काउंसिल जो है ये लखनऊ में है। चंद्रशेखर आज़ाद कृषि विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश का एक जो है बहुत ही रेपुटेड कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय है, कानपुर में है। प्रयागराज में सैम हिगिनबॉटम कृषि प्रौद्योगिकी एवं विज्ञान विश्वविद्यालय है, जो नैनी में है, इलाहाबाद में, या प्रयागराज कह लीजिए आप उसको।
फिर National Bureau of Fish Genetic Research, अब इस समय ये लखनऊ में शिफ्ट हो गया है, पहले ये प्रयागराज में हुआ करता था। फिर एनबीआरआई यानी नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है ये? ये है लखनऊ में। अभी और संस्थान बचे हैं। सरदार पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, ये मोदीपुरम मेरठ में है। केंद्रीय गोपशु अनुसंधान संस्थान मेरठ में है। उसके बाद केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान, ये जो है शिमला का एक रीजनल सेंटर है जो केंद्रीय संस्थान का, ये मोदीपुरम मेरठ में है। ये सब पूछे जा चुके हैं पहले, सुमेलन में पूछे जाते हैं। गन्ना शोध परिषद, इसको ध्यान रखिएगा, गन्ना अनुसंधान संस्थान नहीं है, वो लखनऊ में है। गन्ना शोध परिषद यानी शुगर केन रिसर्च काउंसिल अगर आपसे पूछा जाता है तो आपको शाहजहांपुर बताना है। गन्ना शोध केंद्र आ गया, अब यहाँ पे सेंटर लग गया, ये मुजफ्फरनगर, गोरखपुर, गोला यानी खीरी में है। ये तीन चार सेंटर हैं। Agro processing zone Lucknow, Varanasi, Hapur, Saharanpur में है। केंद्रीय औषधि एवं सुगंध पौध अनुसंधान यानी सीमैप जिसे कहते हैं, ये कहाँ पर है? लखनऊ में है। उसके बाद उत्तर प्रदेश में कृषि निर्यात जोन कहाँ कहाँ पर बनाए गए हैं? तो आगरा में आलू का निर्यात जोन है, लखनऊ में आम का है और सहारनपुर में आम का है। राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र कहाँ पर है? गाजियाबाद में। पान अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र महोबा में है, सबसे ज़्यादा पान की खेती भी वहीं पर होती है। केंद्रीय अंतरस्थलीय मात्स्यिकी अनुसंधान संस्थान प्रयागराज में है। नरेंद्र देव कृषि विश्वविद्यालय, पहले फैजाबाद नाम था, जो अयोध्या हो गया है। एरी रेशम अनुसंधान विकास परिषद या सॉरी केंद्र कानपुर में है। गन्ने हेतु ऊतक संवर्धन प्रयोगशाला, ऊतक यानी टिश्यू, टिश्यू ऊतक पर संवर्धन प्रयोगशाला शाहजहांपुर में है। राज्य पशु उत्थान वर्ण संकर केंद्र बरेली में है। बरेली उत्तर प्रदेश में जो है बहुत सारे जो वेटनरी से संबंधित जो है संस्थान है उनका एक प्रमुख केंद्र है। फिर आते हैं कुछ और फैक्ट पे। उत्तर प्रदेश का पहला राइपनिंग चैम्बर, केला पकाने का संयंत्र कहाँ लगाया गया है कि प्रयागराज में। उत्तर प्रदेश का ली, लीची उत्पादक जिला है सहारनपुर, मेरठ। कृषि निर्यात नीति 2013 में कृषि क्षेत्र की वृद्धि का लक्ष्य दर कितना रखा गया? 5.1। उत्तर प्रदेश में स्टेम आम का उत्पादन सहारनपुर और मेरठ में होता है। उत्तर प्रदेश में औसत कृषि जोतों का आकार अभी हमने पीछे पढ़ा 0.76 हेक्टेयर है। उत्तर प्रदेश में फसल सघनता कितनी है? ये सब जो है कृषि संगणना रिपोर्ट के आंकड़े हैं 14, 15, 16 के एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच तीन प्रतिशत। उत्तर प्रदेश में फसल सघनता 15-16 में कितनी हो गई थी? 159.11। उत्तर प्रदेश में ज्वार का सबसे अधिक उत्पादन कहाँ होता है? बांदा में होता है। सबसे अधिक चावल का उत्पादन शाहजहाँपुर में होता है। बाजरा का सर्वाधिक उत्पादन आगरा में होता है। आगे बढ़ते हैं। उत्तर उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो भूमि मापन है, परंपरागत इकाई उसकी क्या है, वो बीघे में मापते हैं हम लोग। फिर भारत में चावल की खेती का सर्वाधिक क्षेत्र कहाँ पर पाया जाता है? उत्तर प्रदेश में पाया जाता है।
सोयाबीन उत्तर प्रदेश में कहाँ पर प्रमुख रूप से उगाई जाती है? बुंदेलखंड में। किसान मित्र योजना कब लागू हुई थी? 18 जून 2001 से। उत्तर प्रदेश में सहारनपुर जिले में सर्वाधिक संतरे का उत्पादन किया जाता है। उत्तर प्रदेश सर्वाधिक महत्वपूर्ण नकदी फसल गन्ना है, जो सर्वाधिक सिंचित भी है और मेरठ जिले का गन्ना सबसे उत्तम कोटि का माना जाता है। उसके बाद अभी कुछ और फैक्ट बढ़े हैं। उत्तर प्रदेश में सरकार द्वारा सितंबर 2019 में अपनी पहली कृषि निर्यात नीति घोषित की गई थी। तो आपको बस वर्ष याद रखना है कि पहली कृषि नीति निर्यात नीति कब घोषित की गई थी? 2019 में। इसके बाद किसान कॉल सेंटर और कृषि चैनल कब स्थापित हुआ था? 21 जनवरी 2004 में शुरू किया गया था और इसी अवसर पर तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने स्थानीय किसान प्रसारण सेवा का भी उद्घाटन किया था। राष्ट्रीय बागवानी मिशन उत्तर प्रदेश में 2005 में शुरू किया गया था और डीडी किसान यानी किसान दूरदर्शन वाला जो चैनल होता है, कृषि एवं कृषकों को समर्पित देश का पहला 24/7 टेलीविज़न चैनल है। इसका शुभारंभ 26 मई 2015 को किया गया था। दूरदर्शन के राष्ट्रीय चैनल पर कृषि चैनल कार्यक्रम 12 जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ को प्रारंभ किया गया था। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा सिंचाई के बारे में भी फैक्ट देख लेते हैं। तो प्रदेश में आप जानते हैं पूरी जो है सिंचाई व्यवस्था या यूँ कह लीजिए फसल व्यवस्था जो है वो मानसून पर आधारित है और मानसून उत्तर प्रदेश का बहुत ही अनियमित रहता है। कभी इतना बरसेगा कि यहाँ पर बाढ़ आ जाएगी, सारी फसल बर्बाद हो जाएगी, कभी इतना कम बरसेगा तो यहाँ पर सूखा पड़ जाएगा। इसलिए सिंचाई के संसाधनों की बहुत ज़रूरत है। उत्तर प्रदेश में जो सर्वाधिक सिंचाई होती है वो नलकूपों द्वारा होती है, 74.9%। यही सब क्वेश्चन पूछे गए हैं। नहर और तालाब से जो है राज्य में 15.2% नहरों से होती है, तालाब और झीलों से 0.5% जो है होती है, जो कि कुल सिंचाई का 15.7% जो है भाग होता है। विभिन्न संसाधनों से जो सिंचाई होती है उसमें शुद्ध सिंचित क्षेत्र जो है 2019 की रिपोर्ट है, फिर से देख लीजिए। सबसे ज़्यादा नलकूप से होती है 74.9, नहरों से होती है 15.2, कुआं से होती है 8.8, तालाब झील इत्यादि जो है जल स्रोत जो हैं प्राकृतिक जल स्रोत उनसे 0.5% और उसके अलावा भी कुछ स्रोत बच जाते हैं तो वो 0.6। तो कभी-कभी ये क्रम पूछ लिया जाता है, तो जल नलकूप से सबसे ज़्यादा होती है लेकिन नहरों से दूसरे नंबर पर होती है। तो सिंचाई व्यवस्था जो 15-16 यानी जो कृषि संगणना रिपोर्ट है उसके अनुसार उत्तर प्रदेश में कुल सिंचित क्षेत्रफल 142.3 हेक्टेयर है, सकल सिंचित क्षेत्रफल 209 लाख हेक्टेयर है, कुल सृजन योग्य सिंचन क्षमता 367 लाख हेक्टेयर है, लेकिन जो अभी पर पूरी तरह से यूटिलाइज नहीं हो पा रही है। सिंचन क्षमता का कुल उपयोग कितना हो रहा है? केवल दो सौ सैंतालीस लाख हेक्टेयर का उपयोग हम कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश में मुख्य सिंचाई परियोजनाएं कौन सी हैं, तो केवल आप नाम याद रख लीजिए तो ध्यान रहेगा आपको। एक सरयू नहर परियोजना है, ये बहराइच, गोंड, श्रावस्ती, गोंडा, संत कबीर नगर, बलरामपुर, पूर्वांचल के जिलों में होती है। इसमें क्या होता है, मुख्य रूप से घाघरा, सरयू, ताप्ती नदियों से जल उपलब्ध होता है। फिर बाण सागर बांध और नहर परियोजना, ये उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश तथा बिहार और झारखंड अब जो है राज्य की संयुक्त परियोजना है। इसके तहत मध्य प्रदेश के शहडोल में सोन नदी पर एक बांध बनाया गया है और इस परियोजना से विद्युत उत्पादन भी किया जाता है। फिर आगे आते हैं पूर्वी यमुना नहर, ये राज्य की सबसे पुरानी नहर मानी जाती है और इसका निर्माण जो है 1830-31 में अंग्रेज़ों के ज़माने में हुआ था। ये नहर सहारनपुर फैजाबाद नामक स्थान पर यमुना नदी, सहारनपुर में फैजाबाद नामक स्थान पर यमुना नदी से बाएं से निकाली गई है। कुल लंबाई इसकी 1440 किलोमीटर है। ऊपरी गंगा नहर खूब आपने पढ़ा होगा, जो है बुलंदशहर और उधर जो है, तो इसका निर्माण 1840 से 1854 के बीच में किया गया था। इस नहर को हरिद्वार के समीप गंगा नदी के दाहिने किनारे से निकाला गया है और ये 340 किलोमीटर जो है इसकी कुल लेंथ लगभग होती है। आगे राजघाट बांध तथा राजघाट नहर परियोजना, ये ललितपुर जनपद से बेतवा नदी पर राजघाट बांध का निर्माण किया गया है, कई बार पूछा भी जा चुका है। फिर आता है मध्य गंगा नहर परियोजना। तो वर्षा ऋतु में गंगा नदी में पर्याप्त जल होता है, उसके लिए मध्य गंगा नहर परियोजना की स्थापना 1978-79 में की गई थी। इसमें जो है बिजनौर जनपद के समीप गंगा नदी पर एक बैराज का निर्माण किया गया है और वहाँ से लगभग 115.54 किलोमीटर लंबी प्रमुख नहर को जो है गंगा नदी से में मिलाया गया। इससे लाभान्वित वाले ज़िले जो है पश्चिमी ज़िले हैं, गाज़ियाबाद, बुलंदशहर, मथुरा, हाथरस, अलीगढ़, फिरोज़ाबाद इत्यादि हैं। फिर एक है बदायूं सिंचाई परियोजना, ये बरेली ज़िले में रामगंगा नदी पर बैराज बनाकर बरेली, बदायूं, दातागंज, शाहजहाँपुर ज़िले को सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। तो इस तरह से उत्तर प्रदेश की प्रमुख नहरों पे भी नज़र डाल लें। एक निचली गंगा नहर है, इसका भी आपने नाम सुना होगा, 1878 में ये बनी थी। नरौरा बुलंदशहर में जो है, बुलंदशहर में गंगा नदी से निकाली गई है। अब इससे पूरा पश्चिमी यूपी में जो है सिंचाई होती है। शारदा नहर, ये सबसे बड़ी नहर प्रणाली है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और ये जो है नेपाल पर, नेपाल सीमा पर स्थित पीलीभीत नामक स्थान पर शारदा या काली नदी से निकाली गई है।
ये हमने पीछे भी देखा था तो उसका ही उसका एक थोड़ा सा विस्तार है। गोकुल बैराज परियोजना ये आगरा और मथुरा की पेयजल समस्या के निदान हेतु उसका निर्माण किया गया है। शारदा सहायक परियोजना लखीमपुर, लखनऊ, बाराबंकी, रायबरेली, प्रतापगढ़, सीतापुर, सुल्तानपुर, आजमगढ़, फैजाबाद, मऊ, वाराणसी, बलिया, अम्बेडकर नगर, गाजीपुर जनपदों को पानी की आपूर्ति इससे की जा रही है। गंगा बैराज ये कानपुर लोकल में कानपुर की सम, जो है जो समस्या है उसके लिए जो है इसका बनाया गया है। फिर रामगंगा नहर, जैसा कि नाम से स्पष्ट है, रामगंगा नहर का निर्माण जो है पौड़ी ज़िले में कालागढ़ जो बांध है वहाँ पर किया गया है। इससे उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद जिलों में जो है सिंचाई की जाती है। आगरा नहर, इस अंतर्राज्यीय नहर का निर्माण अठारह सौ चौहत्तर में किया गया था। इसे दिल्ली में यमुना नदी के दाहिने किनारे से निकाला गया है और ये नहर दिल्ली, गुरुग्राम, मथुरा, घाघरा, भरतपुर की लगभग जो है 1.5 मिलियन हेक्टेयर भूमि, लाख हेक्टेयर की भूमि को सिंचित करता है। गंडक नहर ये उत्तर प्रदेश और बिहार, क्योंकि गंडक नदी उत्तर प्रदेश में और बिहार दोनों में बहती है, इसकी संयुक्त नहर प्रणाली है। इन दोनों की सीमा बिंदु से 18 किलोमीटर अंदर नेपाल में बूढ़ी गंडक पर एक बांध बनाकर ये इसको निकाला गया है। तो अगर आपसे नदी पूछ लें तो बूढ़ी गंडक नदी इसका नाम है। कुशीनगर, महाराज, गोरखपुर, देवरिया जिलों में ये जो है प्रवाहित होती है या उससे सिंचाई होती है। बेतवा नहर ये बेतवा नदी से झांसी के परीक्षा नामक स्थान पर बनाए गए। इसका केन नहर, तो केन नदी नाम से ही स्पष्ट है कि केन नहर मध्य प्रदेश के पन्ना नामक स्थान से निकाली गई है। उत्तर प्रदेश में इससे बांदा जिला जो है होता है। अब उत्तर प्रदेश की प्रमुख झीलों को एक नज़र देख लें। फुल्हर झील पीलीभीत में, बखिरा झील संत कबीर नगर में है, करैला झील लखनऊ में है, औंधी झील वाराणसी में है, लौंधी ताल कहाँ पर है? सुल्तानपुर में है, देवरिया ताल कन्नौज में है, रामगढ़ ताल गोरखपुर में है, बड़ा ताल गोखुर राम जिसका है शाहजहाँपुर में है, बेती इसको नैया झील भी कहते हैं प्रतापगढ़ में है, जरगो जलाशय या जिरगो भी कहीं कहीं लिखा होता है मिर्जापुर में है, कुंद्रा समुद्र उन्नाव में है, शुक्रताल मुजफ्फरनगर में है। इसके अलावा कुछ और जो है झीलें ताल बची हैं। अलवरा झील कौशाम्बी में है, भोजपुर ताल सुल्तानपुर में है, राजा का बांध सुल्तानपुर, दरवन झील फैजाबाद, बल बलहापरा झील कानपुर में, मदन सागर महोबा, दहर झील हरदोई, मानसी गंगा झील गोवर्धन, गोविंद वल्लभ पंत सागर पूछा जा चुका है सोनभद्र में है, तो दोस्तों इस तरह से आज इस थोड़ा सा बड़ा चैप्टर था, इसलिए थोड़ा सा जल्दी जल्दी भी इसको निपटाना पड़ा। खैर जो मुख्य फैक्ट हैं उसको हम लोगों ने अच्छे से कवर कर लिया है और वो आपके एग्ज़ाम पॉइंट व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण भी हैं। तो इस लेक्चर को कम से कम दो बार आप देख लेंगे ना, तो आपको अगर लग रहा होगा कि ये बहुत बल्कि हो रहा, तो ऐसा कुछ नहीं, बहुत बल्कि ये नहीं है। बस आप फैक्ट्स को जो है एक बार ध्यान रखें और ख़ासकर जो है नदियों पे आपका फोकस जो है अच्छे से होना चाहिए, नदियाँ जो है आपने अच्छे से पढ़ी होनी चाहिए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में। नमस्कार, धन्यवाद।
तो अगर आप समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और हिंदी में ये चाहते हैं कि आपका स्कोर 60 में से 55 प्लस का रहे कम से कम, तो आप हमारी सामान्य हिंदी की ये बुक ले सकते हैं। ये बुक बेसिकली जितनी भी मानक पुस्तकें हिंदी की हैं और मानक शब्दकोश हैं उनके एक बृहद संकलन के आधार पर तैयार की गई है विश्लेषण के साथ में। इसीलिए 2016 से अब तक जितनी भी परीक्षाएं संपादित हुई हैं समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की, चाहे वो प्रीलिम्स परीक्षा हो चाहे मेंस की परीक्षा हो, तो उसके ऑब्जेक्टिव पेपर में इसमें हमेशा 55 प्लस क्वेश्चंस आए हैं, जो कि अपने आप में एक उल्लेखनीय उपलब्धि है। तो ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है, जिसका लिंक आपको दिखाई दे रहा है। इसके अलावा ये ऑफलाइन भी अवेलेबल है बुक स्टोर्स पर, आप चाहें तो इसको मंगा सकते हैं। अगर आप समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी इस प्रकार से करना चाहते हैं कि आप इस बार ही इस परीक्षा को क्रैक करके अपना नाम सफल अभ्यर्थियों की सूची में दर्ज कराना चाहते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये सभी हमारे संस्थान के अब तक 2-3 परीक्षाओं में सफल अभ्यर्थियों का विवरण है। तो आप हमारे इस फाउंडेशन बैच से जुड़ सकते हैं, जो कि एक बेसिकली वीडियो लेक्चर्स प्रोग्राम है। इसमें आपको हमारे DECODE EXAM एंड्रॉयड ऐप के माध्यम से वीडियो लेक्चर्स, पीडीएफ में नोट्स और टेस्ट सीरीज प्रोवाइड कराया जाता है। और ये कोर्स इस तरह से डिजाइन किया गया है कि सभी जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो पूरी तरह से हर प्रकार से कवर हो जाते हैं। आपको किसी भी बाहरी स्रोत से कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं पड़ती है, क्योंकि सारा कंटेंट यहाँ पर सिस्टमेटिक ढंग से आपको प्रोवाइड किया जाता है और वीडियोस को कई बार प्ले करने की आपको सुविधा दी जाती है। इसी प्रकार टेस्ट भी आप जो है मल्टीपल टाइम्स जो है अटेम्प्ट कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे ये दो व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं, इन पर R O R O foundation course आप लिखकर भेज देंगे तो आपको व्हाट्सएप पर ही सारी जानकारी दे दी जाएगी।